हेलो my dear students, मेरा नाम है सुखदेव चौधरी। आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं अपने NEET के इको फिजिक्स का पेपर नंबर सिक्स का VIDEO SOLUTION। टॉपिक्स है ग्रेविटेशन एंड एसएचएम। 90 क्वेश्चन है इसके अंदर, 45 क्वेश्चन है ग्रेविटेशन के और 45 क्वेश्चन है एसएचएम के। तो पेपर बिल्कुल एकदम NEET ओरिएंटेड है, शानदार पेपर है। पेपर को आपने बहुत बढ़िया तरीके से एंजॉय किया होगा। चलिए बारी बारी अपन एक एक क्वेश्चन का VIDEO SOLUTION करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन अपन देखते हैं बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन निकालता हूं मैं। The figure shows a spherical shell of mass m. The point A is not at the center but away from the center of the shell. If a particle of mass m is placed at A, then, तो ध्यान से देखना, देखो अपन बात करते हैं कि ये कोई सेल है, स्फेरिकल सेल है। अगर अपन पॉइंट ए की बात करते हैं तो ए तो इनसाइड पॉइंट हो गया, और अपन जानते हैं कि इनसाइड पॉइंट्स पे intensity of gravitational field equals to क्या होता है, जीरो होता है। फोर्स इक्वल्स टू क्या होता है, एम इंटू ई होता है। और यहाँ पे ई अगर जीरो हो गया तो फोर्स को भी अपन क्या लिख सकते हैं, जीरो लिख सकते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगर मैं कोई पार्टिकल रखता हूं, उस पार्टिकल पे किसी प्रकार का फोर्स नहीं लगेगा, तो ऑब्वियसली पार्टिकल में कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, तो अपन बोल सकते हैं it remains at rest, particle rest में रहेगा। अपना जो ऑप्शन फर्स्ट है वो सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिर उसके बाद अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। If earth is supposed to be a sphere of radius r, if G30 is value of acceleration due to gravity at latitude of 30 degree and G at the equator, the value of G30 minus G is। तो ध्यान से देखना, देखो बच्चों, इस प्रकार से अपन अर्थ का डायग्राम बना देते हैं। ये एक्सिस ऑफ रोटेशन होगी, ये पोल्स हो जाएंगे, ये इसकी इक्वेटर होगी, और इसके बाद में ये हो जाएगा लेटीट्यूड 30 डिग्री। सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पे, जनरली अपन क्या करते हैं, यहाँ पे जो वैल्यू है उसको अपन जी लिखते हैं, समझ गए। यहाँ पे जो वैल्यू आती है वो क्या आती है बताओ, G minus omega square into R. और यहाँ पर ये वाला एंगल अगर 30 डिग्री है तो यहाँ पर जो ग्रेविटी है उसकी वैल्यू क्या देगी बताओ, G minus omega square R into cos square lambda होता है, you know cos square lambda. यहाँ पे लेमडा है उसकी वैल्यू 30 है, कोस 30 हो जाएगा root three by two, square कर देंगे थ्री बाई फोर बन जाएगा, तो इसको अपन बोल सकते हैं थ्री बाई फोर हो गया, समझ गए। अब ध्यान से देखना, देखो यहाँ पे इसको अपन एक काम करते हैं, इसको अपन जी नॉट बोल देते हैं, जी नॉट, ठीक है, या अपन इसको बोल देते हैं जीपी बोल देते हैं, जीपी।
ग्रेविटी एट पोल, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है ध्यान से देखना, देखो if G thirty is value of acceleration due to gravity at latitude of thirty degree, तो थर्टी डिग्री पे क्या हो जाएगा बताओ, जी थर्टी, इसको अपन बोल देंगे जी थर्टी बोल देंगे, और यहाँ पे इसको अपन क्या बोल सकते हैं बताओ, जी बोल सकते हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है यहाँ पे देखो, जी थर्टी माइनस जी, चलिए अपन जी थर्टी माइनस जी करते हैं, ठीक है। तो अपन निकालते हैं जी थर्टी माइनस जी, तो देखिएगा जी थर्टी अपने पास ये रहा और जी अपने पास ये रहा। अगर इसमें से इसको अपन माइनस करेंगे तो जीपी से जीपी कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, omega square R three by four minus minus ये प्लस हो जाएगा। सोल्व करेंगे तो अपने पास आंसर आ जाएगा वन बाई फोर इंटू क्या जाएगा ओमेगा स्क्वायर आर, ठीक है। तो यहाँ पे अपना आंसर चला जाएगा इसका फर्स्ट। बहुत सारे बच्चे इसके अंदर जो सेकंड आंसर है वो करके आते हैं क्योंकि क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ते। यहाँ पे अपने को जो जी है ये वैल्यू दे रखी है कहाँ पे, एट इक्वेटर, इक्वेटर पे अपने को वैल्यू जी दे रखी है, तो पोल को मान करके इस क्वेश्चन को गलत करके आ जाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस का अपने को ध्यान रखना होता है। चलिए बच्चों इसके बाद मैं स्क्रीन को साफ कर देता हूं मैं, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The escape velocity of particle of mass M varies. देखिए बच्चों आप जानते हैं कि एस्केप वेलोसिटी वीई होता है, इसको अपन लिख सकते हैं root of two G into क्या देगा आर, या इसको लिख सकते हैं two G mass of earth upon radius of earth. अब यहाँ पे इसके अंदर कहीं पर भी पार्टिकल के मास का जिक्र नहीं हो रहा है, VE directly proportional to theta की पावर जीरो। तो जो प्रोजेक्टिंग बॉडी है इसके मास पे और एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे डिपेंड नहीं करती है एस्केप वेलोसिटी, ठीक है ना। तो एम की पावर जीरो, ठीक है ना। देखिएगा पार्टिकल ऑफ मास एम, यहाँ पे जो एम है वो मास ऑफ पार्टिकल गिवन है आपको, ओके। चलिए इसके बाद में अगले क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the moon's radius is one fourth that of earth and its mass is one by eighty times that of the earth. If g represents the acceleration due to gravity on the surface of earth, that on the surface of the moon is. तो ध्यान से देखिएगा, देखो देखिए बच्चों अपन जानते हैं कि g equals to क्या होता है, g m upon r square. अगर अपन मून की बात करते हैं तो वहां पे अपन बोल देते हैं g dash बोल देते हैं, तो ये बन जाएगा आपके पास में जी एम डैश अपॉन ये हो जाएगा आर डैश स्क्वायर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अपने को बोला जा रहा है कि मास है वन बाई एटी टाइम्स हो जाएगा, तो G M dash equal to क्या हो जाएगा, एम अपॉन एटी हो गया, और आर डैश कितना हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा, तो वन बाई फोर का स्क्वायर क्या लिख देंगे अपन, सिक्सटीन, तो आर स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, वन बाई फाइव इंटू G M upon R square. और यहाँ पर जो G M upon R square, इसको अपन क्या लिख सकते हैं, स्मॉल जी लिख सकते हैं। तो ये अपने पास बन जाएगा स्मॉल जी अपॉन फाइव। तो सीधा सीधा अपना आंसर चला जाएगा answer second, small g upon five हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यह कह रहा है कि a body of mass m is lifted up from the surface of earth to a height three times the radius of the earth. The change in potential energy of the body is, G क्या दे रखा आपको, acceleration due to gravity at the surface of earth. तो ध्यान से देखना, देखो बच्चों यहाँ पे अपने पास एक फॉर्मूला होता है, डेल्टा यू इक्वल्स टू क्या देगा, W work done equals to M G H upon one plus H by R. Conservation of mechanical energy law की हेल्प से इस फॉर्मूले को अपन डिराइव भी कर सकते हैं, आपको डायरेक्टली ध्यान में रखना होता है। तो यहां से अपने पास में M G H equals to कितना दे रखा अपने को, अपने को दे रखा है यहाँ पे three times the radius of earth, three R upon one plus H क्या देगा, three R upon R. R से आर को कैंसिल आउट कर दो, वन प्लस थ्री क्या देगा, फोर। तो इसको अपन बोलेंगे three by four M G into R. ठीक है, तो बहुत इजीली इसका आंसर आ गया, ऑप्शन सेकंड अपना यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा। ठीक है ना। तो the change in potential energy, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी बोल दो चाहे वर्क डन बोल दो, अपन जानते हैं कि work done by external force against the conservative forces is converted into potential energy of system. तो यहां पर अपन ग्रेविटी के अगेंस्ट जो वर्क डन करेंगे वो यहाँ पे पार्टिकल की पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बच्चों आगे चलते हैं फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि two satellites A and B go round a planet P in a circular orbit, orbit having radii 4r and r respectively. If the speed of the satellite A is 3v, the speed of the satellite B will be. ध्यान से देखना, देखो ऑर्बिटल स्पीड का फॉर्मूला होता है v equals to root of G M upon small r. ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पे अपने को क्या दे रखा है, सर्कुलर ऑर्बिट्स, ये आपको ऑर्बिटल रेडियस गिवन है। तो यहां से अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, V A upon V B equals to root of, इसको अपन बोल सकते हैं आर ए या आर बी हो गया। चलिए वैल्यू पुट कर देते हैं। वी आपको क्या दे रखा है, थ्री we they रखा है, वी बी कैलकुलेट करना है, root of R A, R A कितना गिवन है अपने को, फोर are आर बी आर हो जाएगा, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, one by four two six हो गया, तो वी बी इक्वल टू क्या बन जाएगा अपने पास में, six V. Okay, six V, second option is correct. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या करें। A missile is launched with a velocity less than the escape velocity, the sum of kinetic energy and potential energy will be. तो ध्यान से देखना, देखो बच्चों, अगर मिसाइल को आप एस्केप वेलोसिटी कम वेलोसिटी से देकर के फेंकोगे फेंकोगे तो इस केस में टोटल एनर्जी नेगेटिव होगी, और अगर वेलोसिटी एस्केप वेलोसिटी इक्वल होगी तो टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी, जीरो। और अगर एस्केप वेलोसिटी से ज्यादा वेलोसिटी देकर के आपने इसको प्रोजेक्ट किया है तो इस केस में इसकी टोटल एनर्जी पॉजिटिव हो जाएगी। ठीक है ना, तो यहाँ पे आपको बोला जा रहा है velocity less than the escape velocity, तो v less than VE। ठीक है, तो इस केस में अपन बोल सकते हैं काइनेटिक एनर्जी लेस देन क्या हो जाएगी बताओ, पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी। ठीक है ना, पोटेंशियल एनर्जी, और पोटेंशियल एनर्जी से अगर कम होगी काइनेटिक एनर्जी तो टोटल एनर्जी क्या बन जाएगी बताओ, नेगेटिव बन जाएगी। क्या बन जाएगी, नेगेटिव। ठीक है, यानी ये जो अर्थ की ग्रेविटी है इससे बाहर नहीं जा पाएगी। तो आंसर हो जाएगा इसका sum of kinetic energy potential energy will be negative, second option will be correct. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। अगला क्वेश्चन कह रहा है satellite moves around the earth in a circular orbit of radius r with speed v. If the mass of the satellite is m, its total energy is. तो ध्यान से देखना, देखो सबसे पहले अपन इसकी काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी तो क्या हो जाएगा बताओ, हाफ एम इंटू ये we square हो गया। ठीक है ना, अब अपन बात करते हैं काइनेटिक टोटल एनर्जी की बात करते हैं। टोटल एनर्जी, तो टोटल एनर्जी क्या होता है, ई होता है। तो आप जानते हैं कि ई इक्वल टू क्या होता है, माइनस ऑफ काइनेटिक एनर्जी होता है। तो यहां से डायरेक्टली अपने पास आंसर क्या देगा, माइनस का हाफ एम इंटू क्या देगा बताओ, we square देगा। ठीक है ना, ग्राफ भी आपने बना रखा होगा, आगे एक क्वेश्चन भी है यहाँ पे इस प्रकार से ये क्या देगी, काइनेटिक एनर्जी। इसी प्रकार से एक ग्राफ ये बनता है, एक ग्राफ ये बनता है। ये तो होती है टोटल एनर्जी और ये होती है पोटेंशियल एनर्जी होती है। तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी पॉजिटिव है, total energy and potential energy negative है। डिस्टेंस के साथ में यहाँ पे मैंने ग्राफ बना रखा है। तो अपन देख सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी दोनों बराबर है। ये वाली एनर्जी और ये वाली एनर्जी दोनों बराबर है, दोनों ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। तो अपन लिख सकते हैं total energy equal to minus of kinetic energy, तो माइनस हाफ एम स्क्वायर आपका फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में अपन नेक्स्ट देखिएगा, देखिए बच्चों, केपलर सेकंड लॉ आप जानते हैं, केपलर सेकंड लॉ किस पे बेस्ड है? Conservation of angular momentum law पे। क्योंकि अपन जानते हैं कि जैसे मान के चलेगा ये अपने पास कोई एलिप्टिकल ऑर्बिट हो गया, यहाँ पे जैसे अपना सन है, ठीक है, यहाँ पे जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, या अपन ऐसे बोल सकते हैं प्लेनेट है, तो इस प्लेनेट पे जो फोर्स लगता है वो किधर की तरफ लगता है? इधर की तरफ लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है। थोड़ी देर बाद में ये यहाँ पे आ जाएगा तो इस पे फोर्स लगेगा इस प्रकार से इधर की तरफ, फिर थोड़ी देर बाद में यहाँ पे आ जाएगा, इस पे फोर्स इस प्रकार से इधर की तरफ लग जाएगा, फिर जब ये यहाँ पे आ जाएगा तो इस पे फोर्स की डायरेक्शन इधर की तरफ हो जाएगी, फिर जब ये यहाँ पर आ जाएगा तो इस पे फोर्स की डायरेक्शन इधर की तरफ हो जाएगी। तो अपन जानते हैं कि यहाँ पे जो फोर्स है वो हमेशा कहाँ से पास करता है? सन से, सन के सेंटर से पास करता है। तो सन के सेंटर के अबाउट इसका एंगुलर मोमेंटम है वो कंजर्व रहेगा क्योंकि टॉर्क जीरो देगा। तो अपन बोल सकते हैं कि जो टॉर्क है ग्रेविटेशनल फोर्स का वो किसके बराबर हो जाएगा? जीरो के बराबर। तो एंगुलर मोमेंटम क्या देगा आपके पास में? कांस्टेंट हो जाएगा। और इसकी जो एरियल वेलोसिटी है जिसको अपन क्या बोल सकते हैं, हाफ आर वी बोल दो, चाहे इसको आप बोल सकते हो एल अपॉन टू एम बोल सकते हो, वो भी क्या रहेगी बताओ? कांस्टेंट रहेगी, ठीक है ना। तो conservation of angular momentum law, conservation of angular momentum law, third answer will be correct. अब यहाँ पे बात यह कि एंगुलर मोमेंटम केवल सन का सेंटर है उसी के अबाउट कंजर्व रहता है, क्योंकि सन का जो सेंटर है उसी के अबाउट टॉर्क है वो जीरो आएगा। अपन किसी भी पॉइंट के अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन यहाँ पे लागू नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, क्या करें? Two bodies of masses m and four m are placed at a distance r. The gravitational potential at a point on the line joining them where the gravitational field is zero is. तो ध्यान से देखना, देखो m और फोर एम यहाँ पे रखते हैं अपन, ये तो अपने पास m हो गया और इसको अपन क्या बोल सकते हैं अभी फोर एम बोल सकते हैं। दोनों के बीच की डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगी? R हो जाएगी। और फिर उसके बाद यहाँ की बात करते हैं अपन इस पॉइंट की, इस पॉइंट को अपन क्या बोल देते हैं, जैसे मान के चलेगा x बोल दो अपन, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, या इस, या इस पॉइंट को अपन क्या बोल देते हैं, इस पॉइंट को अपन कुछ भी बोल देते हैं, जैसे मतलब एन बोल दिया, चलो एन बोल दिया, ठीक है ना, न्यूट्रल पॉइंट बोल देते हैं इसको अपन। ये वाले डिस्टेंस कितने हो जाएगी एक्स, ये वाले डिस्टेंस क्या हो जाएगी बच्चों आर माइनस एक्स हो जाएगी। अब यहाँ पे न्यूट्रल पॉइंट कैसे बन सकता है, ई जीरो कब हो सकता है, जब यहाँ पे एम और फोर एम दोनों के द्वारा gravitational field equal and opposite हो, तो यहाँ पे इसकी वजह से फील्ड कितना देगा G M upon X square, right. और इसकी वजह से क्या बन जाएगा four G M upon R minus X का होल स्क्वायर हो जाएगा। जी एम को कैंसिल आउट कर देंगे तो by solving we get R minus X upon X equal to, क्या बन जाएगा, दोनों तरफ से रूट कर दूंगा, टू बाई वन आ गया। तो यहां से अपने पास में क्या बन जाएगा, r minus x is to two x, तो यहां से थ्री एक्स इक्वल टू आर, तो एक्स इक्वल टू क्या देगा, आर बाई थ्री। ये आप सोल्व कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे अपने को इस पॉइंट पे अपने को पोटेंशियल पता करना है, पोटेंशियल। तो चलिए पोटेंशियल पता करते हैं। तो v equal to क्या हो जाएगा बताओ, v1 plus v two. तो सबसे पहले इसका पोटेंशियल क्या हो जाएगा, minus G M by X, तो इसको अपन लिख सकते हैं minus G M by X, और एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर बाई थ्री आ जाएगा। और इस पॉइंट पे इसकी वजह से पोटेंशियल क्या हो जाएगा बताओ, minus G M by R, तो यहां से मास कितना देगा, फोर एम, तो अपन लिख सकते हैं इसको माइनस फोर जी एम, और यहां से डिस्टेंस कितनी देगी, टोटल डिस्टेंस अपने पास आर है, एक्स की वैल्यू आर बाई थ्री आ गई, तो ये बन जाएगा टू आर बाई थ्री, तो इसको अपन लिख सकते हैं टू आर बाई थ्री हो गया। तो क्या बन जाएगा आपके पास है, माइनस का three G M upon R, इसके बाद में four by two two, three two six, तो माइनस क्या बन जाएगा six G M by R हो जाएगा। तो इसको अपन लिख सकते हैं minus six G M by R, तो minus six G M divided by R, और अगर इसको अपन एडअप कर देंगे तो minus nine G M divided by R. कौन सा आंसर चला जाएगा, सेकंड ऑप्शन। तो सेकंड ऑप्शन आपका जीरो हो जाएगा, मतलब इसका, अ, सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा जीरो। कई बार अपन जीरो भी कर देते हैं, अपन ऐसे सोचते हैं कि जहां पे ई जीरो है वहां पे वी भी जीरो है, ऐसा नहीं है, क्योंकि जो फील्ड है वो तो एक वेक्टर क्वांटिटी है, जबकि पोटेंशियल है वो स्केलर क्वांटिटी, वो जीरो नहीं होता है। पोटेंशियल जीरो कहां पे होता है, इनफाइनाइट पे होता है, जानते हैं आप सब। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, फिर अपन अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, two concentric shells having have masses m1 and m2 and the radii are r1 and r2 respectively, where r1 greater than r2. What is the gravitational potential at their common center? बहुत आसान सा क्वेश्चन है। इस प्रकार से देखो अपन दो होलो स्फीयर बना देते हैं, इसकी रेडियस तो क्या हो जाएगी बताओ, आर वन अपने को बड़ा दे रखा है, तो इसकी रेडियस क्या हो जाएगी आर टू, और इसकी रेडियस क्या हो जाएगी बताओ, आर वन हो जाएगी। तो ये आर टू हो गया और इसको अपन बोलेंगे आर वन बोलेंगे। इसका मास क्या देगा एम वन, और इसका मास क्या देगा एम टू देगा। यहाँ पे इस पॉइंट पर अपने को पोटेंशियल कैलकुलेट करना है, तो v equal to क्या देगा v one plus v two equal to. अब यहाँ पे ये वाला जो स्फीयर है इसके सेंटर पे पोटेंशियल सरफेस के इक्वल होता है, तो इसको अपन लिख सकते हैं minus G M one upon R one, इसका हो जाएगा minus G M two upon R two हो जाएगा। यहां से अपन एक काम करते हैं, माइनस जी को कॉमन ले लेते हैं, ये बन जाएगा M one by R one और प्लस क्या हो जाएगा M two by R two हो जाएगा। पोटेंशियल का साइन नेगेटिव लेना नहीं भूलना आपको, ठीक है ना। तो minus G M one by R one plus M two by R two हो जाएगा, ठीक है ना। तो fourth option will be correct. आपको पता है कि कोई भी जैसे होलो स्फीयर है उसके सेंटर पे पोटेंशियल किसके बराबर होता है, सरफेस के बराबर होता है, क्योंकि इनसाइड पॉइंट्स पे ई की वैल्यू जीरो होती है, ठीक है ना, फील्ड जीरो होता है। इस कारण से कोई भी मास है उसको इनसाइड पॉइंट्स पे कैरी करवाने के लिए अपने को कोई एक्स्ट्रा वर्क डन करना नहीं पड़ता है, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये कह रहा है कि at what depth from the surface of earth the time period of simple pendulum is 0.5% more than that on the surface of the earth. चलिए सबसे पहले अपन बात करते हैं कि सिंपल पेंडुलम, तो सिंपल पेंडुलम का टाइम पीरियड क्या होता है, T equals to two pi root of L over G, ठीक है। तो यहां से अपन लिख सकते हैं T proportional to one upon root of G proportional to G की पावर माइनस वन बाई टू बन जाएगा। तो यहां से इसको अपन क्या लिख सकते हैं, delta T equals to minus one by two into क्या हो जाएगा, डेल्टा जी हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पे आपको क्या बोला जा रहा है, ऐसे बोला जा रहा है कि time period of a simple pendulum is 0.5% more than, तो टाइम पीरियड है वो 0.5% ज्यादा है, तो 0.5 इक्वल्स टू क्या हो जाएगा बताओ, minus one by two into क्या हो जाएगा, डेल्टा जी आ गया। तो यहां से अपने पास में डेल्टा जी की वैल्यू आ जाएगी, तो डेल्टा जी इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ, माइनस वन परसेंट, ठीक है ना, माइनस वन परसेंट आ गया। यानी जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है उसमें वन परसेंट का डिक्रीमेंट करना अपने को, तो सरफेस से अपने को डेप्थ देखनी है, डेप्थ पे चल रहे हैं ना अपन, तो एट what depth, तो डेप्थ की अगर अपन बात करते हैं तो बच्चों आप जानते हैं कि किस डेप्थ पे वन परसेंट का डिक्रीमेंट हो जाता है, सिक्सटी फोर पे। फॉर्मूला क्या होता है बताओ, delta G equals to minus D upon R into क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्सटी फोर हंड्रेड, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से डी इक्वल्स टू क्या बन जाएगा आपके पास है, सिक्सटी फोर किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। अगर हाइट की बात होती तो थर्टी टू किलोमीटर की हाइट पे ग्रेविटी एक परसेंट से डिक्रीज हो जाती है, वन परसेंट से डिक्रीज हो जाती है, तो sixty four kilometre second option will be correct, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the height above the surface of earth at which the gravitational field intensity is reduced to 1% of its value on the surface of earth is. चलिए बच्चों, फॉर्मूला आपको याद ही होगा, हाइट के साथ में जी एच इक्वल टू क्या होता है, G upon one plus H upon R का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब यहां से 1% का मतलब क्या हो जाएगा अभी वन बाई हंड्रेड, यानी जी बाई हंड्रेड बोल सकते हैं इसको अपन। जी से जी को कैंसिल आउट कर देंगे तो one plus H by R का होल स्क्वायर हंड्रेड हो जाएगा। तो इसको अपन बोल सकते हैं one plus H by R equals to hundred का रूट कर देंगे, टेन आ जाएगा। इसको इधर की तरह ले जाएंगे वन को, तो एच बाई आर क्या बन जाएगा, नाइन बन जाएगा। तो यहां से अपने पास में जो एच है वो किसके बराबर हो जाएगा, नाइन are के बराबर हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो nine R E fourth option will be correct हो जाएगा। ये फॉर्मूलाज है, ये आपको डायरेक्टली ध्यान में रखने हैं क्योंकि एग्जाम में डिराइव करने का टाइम नहीं मिलता है। तो ये सारे के सारे फॉर्मूले हैं वो ऑन टिप्स होने चाहिए। और स्टूडेंट्स, ज्ञान वही होता है, नॉलेज वही होता है, काम वही आता है जो ऑन टिप्स होता है, क्योंकि NEET के पेपर में टाइम बहुत कम मिलता है। अगर अपने को फॉर्मूलाज या कंसेप्ट ऑन टिप्स होंगे तो अपन तुरंत प्रभाव से बिना कोई टाइम गंवाए बहुत कम टाइम में अपन पेपर उसको सोल्व कर पाएंगे। ठीक है ना, अपना टाइम मैनेजमेंट अच्छा रहेगा, और टाइम मैनेजमेंट अच्छा है तो लाइफ मैनेजमेंट भी अच्छा रहेगा। चलिए इसके बाद में, if the density of the earth is doubled keeping its radius constant then acceleration due to gravity will be. अब आपको पता है कि डेंसिटी और रेडियस में क्या रिलेशन है। मैंने आपको बोला फॉर्मूला ऑन टिप्स होना चाहिए। देखो जी इक्वल टू होता है four by three pi G R into rho. बाकी सारी की सारी चीजें क्या है, ये कांस्टेंट है, तो यहां से G is directly proportional to R into rho होता है। अब यहां पे अपन किसको कांस्टेंट रखते हैं बताओ, रेडियस को कांस्टेंट रखते हैं। तो रेडियस अगर कांस्टेंट होगी तो G directly proportional to rho density, और डेंसिटी को अपन क्या कर देंगे, density of earth is doubled. Density को अगर आप डबल कर दोगे तो यहां से अपन लिख सकते हैं rho dash equal to two times of rho, तो जी डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा, two times of G equal to 19.6 metre per second square हो जाएगा। ठीक है, और 19.6 first option will be correct. ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिएगा, ये कह रहा है कि The satellite of mass m revolving in a circular orbit of radius r around the earth has kinetic energy E. चलिए काइनेटिक एनर्जी आपको ई दे रखा है, रेडियस आपको आर दे रखी है, तो अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, ई इक्वल्स टू क्या देगा, हाफ एम इंटू क्या देगा, we square. अब आपको इसका एंगुलर मोमेंटम पूछ रखा है, तो सबसे पहली बात है एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, एल इक्वल्स टू क्या होता है, एम वी इंटू are. तो यहाँ से अपन एक काम करते हैं, वी की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। We square equals to क्या हो जाएगा, टू ई बाई एम, तो we equals to क्या हो जाएगा, two E divided by M, इसका अपन क्या कर देंगे, रूट कर देंगे, तो बराबर एम वी को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, two E upon M into R हो गया। इसके बाद में एम को अपन अंदर ले जाएंगे, आर को अंदर ले जाएंगे, तो स्क्वायर बन जाएंगे, तो यह बन जाएगा two E M square R square upon M, इसका रूट कर देंगे। एक एम से अपन एक एम को कैंसिल आउट कर देंगे, तो क्या बन जाएगा, root of two E M R square. तो root of two E M R square, third option will be correct. ठीक है, चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यह कह रहा है कि what is the minimum energy required to launch a satellite of mass m from the surface of a planet of mass m and radius r in a circular orbit at an altitude of 2r। तो ध्यान से देखना, देखो बच्चों इस क्वेश्चन में अपन ये देखेंगे कि सबसे पहले इस सैटेलाइट के पास एनर्जी है कितनी और अपने को कितनी रिक्वायर्ड है, दोनों का जो डिफरेंस है वो अपने को इसको सप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है ना। तो अपन देखते हैं यहाँ पे, जैसे ये कोई अपने पास में क्या है, सरफेस प्लेनेट मास एम, ये कोई प्लेनेट है, इसका मास एम है, इसकी रेडियस है वो आर है। यहाँ पर अपन ने कुछ रख रखा है, कोई प्लेनेट रख रखा है, तो इसकी जो एनर्जी है इसको अपन बोल सकते हैं इनिशियल एनर्जी इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ। यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी है नहीं, केवल पोटेंशियल एनर्जी है, minus G capital M small M divided by R. Surface पे एनर्जी इतनी होती है, पोटेंशियल एनर्जी इतनी होती है, आप सबको पता है। अब इसके बाद में ये बोला जा रहा है कि what is the minimum energy required to launch a satellite of mass m from surface of a planet m radius r circular orbit of altitude 2r। अब यहां से 2r height पे, इसका मतलब इसकी जो ऑर्बिटल रेडियस है वो क्या बन जाएगी, 3r बन जाएगी। अब यहां पर अपने को इस ऑर्बिट के अंदर लॉन्च करना है अभी, ठीक है ना, इस ऑर्बिट के अंदर अपने को लॉन्च करना है, और इसका जो एल्टीट्यूड है, हाइट अपने को कितना दे रखा है, 2r दे रखा है, तो यहां से जो स्मॉल are है इक्वल्स टू कितना बन जाएगा बताओ, 3r बन जाएगा। सेंटर से डिस्टेंस अपन यहाँ पे लेते हैं, तो फाइनल इसके पास एनर्जी क्या बन जाएगी बताओ, ई फाइनल इक्वल्स टू, अब आपको पता है कि कोई भी सैटेलाइट है उसकी टोटल एनर्जी क्या होती है, ये होती है minus G capital M small M upon two R, two, और आर की बात करते हैं तो ये आर हो गया, तो थ्री are अपन पुट कर देते हैं, ऑर्बिटल रेडियस ये थ्री आर हो गया, तो इसको अपन बोल सकते हैं minus G capital M small M upon ये आपके पास है सिक्स are हो गया, ठीक है। इसके बाद में अपने को कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है, तो आपने कितनी एनर्जी दी है उसकी कैलकुलेशन कैसे करेंगे, फाइनल एनर्जी में से इनिशियल एनर्जी को माइनस करके। तो अपन लिख सकते हैं यहाँ पे डेल्टा ई इक्वल टू क्या बन जाएगा बताओ, ई फाइनल माइनस क्या जाएगा बताओ, ई इनिशियल हो जाएगा, ठीक है। इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या बन जाएगा बताओ, इसको अपन बोल सकते हैं G capital M small M divided by R, minus करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा one minus one by six हो गया, तो one minus one by six कितना हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, तो फाइव बाई सिक्स और इसके बाद है G capital M small M divided by R हो गया भाई, ठीक है ना। तो देखो फाइव बाई सिक्स कहाँ पे है, तो फर्स्ट ऑप्शन पे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। बढ़िया वाला क्वेश्चन है, शानदार वाला क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन जो लॉजिकल क्वेश्चंस होते हैं जिनमें कोई एक कंसेप्ट छुपा होता है, ठीक है ना, वो क्वेश्चंस अच्छे होते हैं। ऐसे क्वेश्चंस इनको सोल्व करने में अपने को चार पांच मिनट का टाइम लगता है, वो NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी अच्छे क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा बच्चों। Two spheres of mass m and m, capital M, are situated in air and the gravitational force between them is F. The space around the masses is now filled with a liquid of specific gravity 3. The gravitational force will now be. तो देखो बच्चों, बात यह है कि आपको पता है कि gravitational force of attraction medium पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है ना, मीडियम पे, मीडियम पे इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है ना। तो पहले जो फोर्स है वो और बाद का फोर्स बराबर हो जाएगा, F dash equal to F हो जाएगा, तो आंसर इसका एफ ही आ जाएगा, ठीक है ना। मीडियम का कोई इफेक्ट इस पे नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है। Two particles of equal mass go round a circle of radius r under the action of their mutual gravitational attraction, the speed of each particle is. चलिए सबसे पहले इस सिचुएशन का अपन डायग्राम ड्रॉ करते हैं। इस प्रकार से सर्कल है, डायमेट्रिकली अपोजिट एंड्स पे अपन दो पार्टिकल्स लगा देते हैं। यहाँ पे ये m हो गया, ये m हो गया, ठीक है। ये भी इस प्रकार से यूं चक्कर लगा रहा है और ये भी इस प्रकार से यूं चक्कर लगा रहा है।
अब यहाँ पे इसके जो रेडियस है वो क्या देगी, आर हो जाएगी। अब एक बात, इन दोनों पार्टिकल्स के बीच में क्या लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितना देगा, जी एम एम, तो एम स्क्वायर अपॉन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितने देगी, दोनों के बीच की डिस्टेंस लेते हैं आर आर टू आर, तो टू are का स्क्वायर कर देंगे तो ये बन जाएगा अपने पास फोर आर स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पे दोनों पार्टिकल्स पर जो ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या बन जाएगा बताओ, ये बन जाएगा अपने पास M V square upon R हो जाएगा। अब यहाँ पे एक एम को अपन एम से कैंसिल आउट कर देंगे, एक आर को अपन आर से कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहाँ से अपने पास में we equal to क्या बन जाएगा, फोर का रूट टू बन जाएगा, तो one by two root of G M upon R. ठीक है, तो देखिएगा one by two root of G M by R, तो आपका थर्ड ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट आ जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। Force between two objects of equal masses is F. If 25% mass of one object is transferred to the other object, then the new force will be. इस प्रकार का क्वेश्चन आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी किया होगा। ठीक है, तो यहाँ पे अपन देखते हैं कि ये अपने पास में पार्टिकल है, इसका मास भी कितना m है, इस पार्टिकल का मास भी कितना m है, दोनों के बीच में जो फोर्स है वो क्या बन जाएगा, F equal to G M M M square, distance क्या आर है, आर स्क्वायर. अब अपन क्या करते हैं, इसका 25% मास है इस पे ट्रांसफर कर देते हैं। 25% मास कितना होता है, एम बाई फोर होता है, तो M minus M by four कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा बताओ, थ्री एम बाई फोर बन जाएगा। और इसके अंदर एम बाई फोर अपन ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा अपने पास है फाइव एम बाई फोर हो गया। ठीक है, तो दोनों के बीच में अब फोर्स क्या बन जाएगा, F dash equal to G into दोनों का मास क्या हो जाएगा बताओ, three M by four, three M by four into five M by four, distance क्या देगी R, R square. Five into three क्या हो जाएगा फिफ्टीन, अपॉन क्या हो जाएगा sixteen, G M square upon R square, और G M square upon R square को अपन यह लिख सकते हैं एफ लिख सकते हैं। तो यहां से बन जाएगा अपने पास F dash equal to fifteen by sixteen into F. Option third आपका यहाँ पे करेक्ट जा रहा है। ठीक है बच्चों, चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है देखिएगा। Two point masses A and B having masses in ratio four ratio three are separated by a distance of 1 meter. When another point mass C of mass capital M is placed in, in between A and B, the force between A and C is one third of the force between B and C. Then the distance of C from A is. चलिए डायग्राम है, इसका बनाना पड़ेगा ढंग से थोड़ा सा।
Two point masses A and B having masses in ratio four ratio three. इसको अपन ए बोल देते हैं, इसको अपन बी बोल देते हैं, ठीक है। इसका मास कितना हो जाएगा, मान लो फोर एम, और इसका मास क्या बन जाएगा बताओ, थ्री एम हो जाएगा, स्मॉल एम कर देते हैं, ठीक है। फोर एम और थ्री एम हो गया। दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, वन मीटर हो जाएगी। When another point mass C of mass M is placed in between A and B, अब डिस्टेंस अपने को पता नहीं है, तो आपको बोला जा रहा है distance of C from A, तो ए से डिस्टेंस अपने को पूछ रखी है, तो ये अपने पास मान के चलेगा सी हो गया। इसका जो मास है वो कितना देगा बताओ, कैपिटल एम हो गया। यहां से डिस्टेंस को अपन क्या बोल देते हैं, एक्स बोल देते हैं, और यहां से जो डिस्टेंस है वन माइनस एक्स, क्योंकि टोटल डिस्टेंस अपने को वन गिवन है। अब क्या कह रहा है देखो, देखो जैसे जैसे क्वेश्चन बोल रहा है वैसे वैसे अपने को चलना है, वैसे वैसे अपने को सोचना है। अब देखो क्या सिचुएशन दे रखी है, ये कह रहा है कि when another point mass C placed between A and B, the force between A and C is one third. तो force between A and C, तो ए और सी के बीच में फोर्स निकाल दो चलो सबसे पहले। तो ए और सी के बीच में फोर्स क्या बन जाएगा बताओ, जी इंटू क्या बन जाएगा, four small m into capital M upon x square equal to is one third of the force between B and C. B और सी के बीच में फोर्स का वन थर्ड हो जाएगा, तो बी और सी के बीच में फोर्स क्या बन जाएगा बताओ, जी इंटू इसको अपन बोल सकते हैं थ्री एम, ठीक है ना, थ्री एम है ना, फोर थ्री एम हो गया, इंटू क्या हो जाएगा, capital M upon one minus x का होल स्क्वायर। इस फोर्स का वन थर्ड दे रखा आपको, तो इसको अपन बोल सकते हैं वन बाई थ्री बोल देंगे, ठीक है। तो क्या बन जाएगा देखिएगा, चलिए इसको फिर अपन सोल्व करते हैं। यही ना, ये बोल रखा आपको, placed between the force between A and C is one third of the force between B and C. अब यहां से आपको क्या करना है, एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो क्या बन जाएगा देखो, G M M G M M, three से थ्री कैंसिल आउट हो गया, समझ गए बात आप। अब यहां से अपन क्या कर सकते हैं बताओ, x square upon one minus x, तो ये बन जाएगा आपके पास x upon one minus x equal to, root कर देंगे, फोर का रूट कितना देगा अभी टू, तो इसको अपन बोलेंगे टू बाई वन हो गया। ओके, तो टू बाई वन लिख देंगे इसको अपन, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा बताओ, x equal to, x equal to इसको अपन बोल सकते हैं टू माइनस क्या देगा टू एक्स आ गया। यहां से two x plus x three x, three x equal to two, तो एक्स इक्वल टू क्या देगा टू बाई थ्री, तो two by three metre, first option will be correct, ठीक है ना। तो देखिए बच्चों, कोई भी क्वेश्चन है, सबसे पहले क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो, उसके बाद उसके दिमाग में पिक्चर सेट करो, और फिर उसके बाद आप अपना जो कंसेप्ट है वो अप्लाई करें, हंड्रेड परसेंट आपका आंसर आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिएगा ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि if the change in the value of g at height h above the surface of earth is the same as a depth x below it, then both x and h being much smaller than the radius of the earth. काफी कम है, मतलब डिस्टेंस काफी कम है, तो इस केस में दोनों में जो चेंज है वो क्या आपको बराबर दे रखा है। तो कम हाइट पे अपन बात कर सकते हैं कि जो हाइट के रेस्पेक्ट में डेल्टा जी इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ, डेल्टा जी इक्वल्स टू या delta G by G equals to minus two H by R into hundred हो जाएगा, ठीक है ना। ये अपन ऐसे लिख सकते हैं इसको, बेसिक फॉर्मूला आप जानते ही हैं, जी एच इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, G into one minus two H upon R. आपको पता है बाइनोमियल जो अप्रोक्सीमेशन है वो करने से ये फॉर्मूला अपने पास आता है। तो यहां से अपने पास बन जाएगा delta G by G equals to क्या बन जाएगा, माइनस का टू एच बाई are हो गया। और अगर अपन बात करते हैं डेप्थ की बात करते हैं तो डेप्थ के साथ में जी डी इक्वल्स टू क्या होता है, जी इंटू वन माइनस, इसको अपन लिख सकते हैं एक्स बाई are, depth को एक्स से लिख रहे हैं, तो यहां से बन जाएगा delta G by G equals to minus X by R बन जाएगा। और दोनों इक्वेशंस को अगर अपन इक्वेट कर देंगे तो यहां से अपने पास आ जाएगा x equals to two H, क्योंकि हाइट और डेप्थ दोनों के रेस्पेक्ट में, दोनों के साथ में आपको इक्वल चेंज दे रखा है, तो x equals to two H हो गया, ठीक है। Second option will be correct. चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, assume that the acceleration due to gravity on the surface of the moon is 0.2 times the acceleration due to gravity on surface of earth. तो सबसे पहले अपने को क्या बोल रखा है देखिएगा, gravity on moon equals to 0.2 times of gravity on earth, ठीक है ना। If R is the maximum range of a projectile on earth surface, what is the maximum range on the surface of the moon for the same velocity of projection? अब देखो ध्यान से, रेंज की बात करते हैं अपन, तो आर इक्वल्स टू क्या होता है, two into U X into U Y upon G होता है। तो देखिए बच्चों यहां से जो हॉरिजॉन्टल रेंज है जी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, तो लिख सकते हैं अपन range on moon upon range on earth equals to G on earth upon G on moon. चलिए Range on moon calculate करना है, ये अपने पास आर ई गिवन है equal to G E, G बोल दो, जी एम कितना हो जाएगा zero point two times of G हो गया। तो यहां से अगर अपन सॉल्व करेंगे तो R M equal to one upon zero two क्या बन जाएगा, जी से जी कैंसिल आउट हो गया, पॉइंट टू का अपन बोल सकते हैं वन बाई फाइव, तो फाइव टाइम्स ऑफ आर ई, तो इसको अपन बोल सकते हैं five times of a range on earth. तो five R E fourth option आपका यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा। ठीक है, चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, फिर उसके बाद में अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि a man can jump to a height of 1.5 metre on a planet A, what is the height he may be able to jump on another planet whose density and radius are respectively one quarter and one third that of planet A. देखिएगा सबसे पहले अपन बात करते हैं कि acceleration due to gravity g equals to क्या होता है बताओ, four by three pi g R into rho हो गया। तो यहां से अपन लिख सकते हैं g is proportional to R into rho. अब यहां से अपन बात कर सकते हैं जी डैश इक्वल्स टू, उसकी बात करते हैं तो देखिएगा ध्यान से देखो, planet whose density and radius, density की बात करते हैं वन क्वार्टर हो गई और रेडियस कितनी हो जाएगी वन थर्ड हो जाएगी, तो रेडियस कितनी हो जाएगी बताओ वन थर्ड, और डेंसिटी क्या हो जाएगी वन क्वार्टर, तो वन बाई फोर इंटू क्या हो जाएगा जी हो गया, तो जी डैश इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ जी बाई ट्वेल्व हो जाएगा। ओके, अब इसके बाद में देखिएगा ध्यान से देखो, ये कह रहा है कि 1.5 मीटर ऑन प्लेनेट ए, तो ए पे इसकी हाइट है वो क्या देगी बताओ। सबसे पहले अपने बात करते हैं एच की बात करते हैं, तो एच इक्वल्स टू क्या होता है बताओ, U square upon two G होता है। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम हाइट है वो भी ग्रेविटी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो अपन बोल सकते हैं height on B upon height on A equals to, इसको अपन बोल सकते हैं G on B upon G on A. B पर आपको हाइट पूछी जा रही है, height on B upon A पे जो हाइट है वो अपने को कितनी दे रखी है, 1.5 दे रखी है, 1.5 इक्वल्स टू, आगे बढ़ते हैं फिर अपन जी ऑन ए, तो ए पे जैसे अपन मान लेते हैं जी मान लेते हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद में जी ऑन बी है वो क्या हो जाएगा जी बाई ट्वेल्व, तो इसको अपन बोल सकते हैं जी बाई ट्वेल्व, जी से जी को कैंसिल आउट कर देंगे, ट्वेल्व इधर की तरफ आ जाएगा, तो एच बी इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ, twelve into one point five eighteen, तो height on B equals to क्या बन जाएगा एटीन मीटर आ जाएगा अभी, ठीक है, और एटीन मीटर अपना थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसके अंदर। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 23 अपना कंप्लीट हो चुका है, आगे बढ़ते हैं फिर अपन आगे देखिएगा बच्चों, a black hole is an object whose gravitational field is so strong that even light cannot escape from it. To what approximate radius would be Earth?
have to be compressed to be a black hole. तो ध्यान से देखना, देखो बच्चों, अपन बोल सकते हैं कि कोई भी बॉडी ब्लैक होल की तरह बिहेव करेगी अगर वहां पे जो एस्केप वेलोसिटी है वो स्पीड ऑफ लाइट से भी एक्सीड कर जाए। तो अपन बात करते हैं for black hole, black hole बनाने के लिए जो एस्केप वेलोसिटी है ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होना चाहिए, सी होना चाहिए। वीई को अपन जान सकते हैं क्या होता है बताओ, root of two G M upon R होता है, ठीक है ना। और ये किसके बराबर हो जाएगा, सी के बराबर हो जाएगा। अब यहां से अपन क्या कर देते हैं, इसका स्क्वायर कर देते हैं, तो स्क्वायर कर देंगे तो क्या बन जाएगा बताओ, two G M upon R greater than equal to क्या देगा, सी स्क्वायर। अब यहां से अपने को आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो आर क्या बन जाएगा, लेस देन इक्वल टू, इसको अपन क्या बोल सकते हैं बताओ, C square upon two G M हो गया। तो आर इससे कम होना चाहिए, तो आर इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होनी चाहिए बताओ, आर की वैल्यू अपने को कैलकुलेट करनी है, तो आर इससे कम होना चाहिए, तो यहां से आर वो मैक्सिमम कितना हो सकता है बताओ, मैक्सिमम इसको अपन लिख सकते हैं C square upon two G into M. C कितना होता है, three into ten to the power eight, ठीक है ना, तो nine into ten to the power sixteen square कर दिया, टू हो गया। और जी का, जी को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, six point six seven into ten to the power minus eleven आ जाएगा। और एम मास ऑफ अर्थ लगभग इसको अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, six into ten to the power twenty four, तो six into ten to the power twenty four आ गया। और यदि इसको आप सोल्व कर दोगे तो ऑलमोस्ट आपको प्राप्त हो जाएगा ten to the power minus का टू मीटर। फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा भाई, ठीक है बच्चों। चलिए इसके बाद में बढ़ते हैं अपन आगे की तरफ, अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करें, a particle of mass m is situated at the centre of a spherical shell of mass of same mass and radius a. The magnitude of the gravitational potential at a point situated at a by two distance from the center will be. देखो यहाँ पे अपने को बोला जा रहा है कि एक स्फीयर है, ठीक है ना, स्फेरिकल शेल यानी होलो स्फीयर बोल सकते हैं, खोखला गोला जिसको अपन बोलते हैं। यहाँ पे इसका मास है वो कितना देगा, कैपिटल एम। इसकी रेडियस है वो क्या देगी बताओ, स्मॉल ए। अब यहां से ए बाई टू डिस्टेंस पर अपन एक पार्टिकल रख देते हैं एम, ये देगा अपने पास ए बाई टू डिस्टेंस। अब आपको बोला जा रहा है कि पोटेंशियल कहां पे पूछा जा रहा है, the magnitude of the gravitational potential at a point situated at a at a distance, sorry ये कहां पे रखा अपने को, सेंटर पे रखा है। ये जो पार्टिकल है ये कहां पे रखा हुआ है, पार्टिकल रखा है सेंटर पे, पार्टिकल यहाँ पे रखा हुआ है, पॉइंट यहाँ पे है, इस पॉइंट पर अपने को पोटेंशियल कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे इसकी वजह से पोटेंशियल क्या बन जाएगा देखिएगा, v equal to, इसको अपन लिख सकते हैं minus G M upon R, और आर को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, ए बाई टू, ठीक है, इस पार्टिकल की वजह से minus G M upon A, ये किसका पोटेंशियल हो जाएगा, स्फेरिकल शेल का हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि इनसाइड पॉइंट्स पे जो पोटेंशियल है वो सरफेस के बराबर होता है, और अगर इसको अपन ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा माइनस का three G M upon A, ठीक है, minus three G M upon A, fourth option will be correct. ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, a satellite of mass M orbiting the earth of radius R at a height h from its surface, the total energy of the satellite in terms of G naught. G naught is the value of acceleration due to gravity at the surface of earth. तो यहाँ पे टोटल एनर्जी की बात करें तो टोटल एनर्जी का फॉर्मूला अपने सब, अपन सबको याद है, इक्वल टू होता है minus G capital M small M upon two times of R. तो अपन लिख सकते हैं इसको क्या, माइनस का माइनस हो गया, स्मॉल एम को अपन स्मॉल एम लिख देंगे। अब यहाँ पर अपने पास जो जी इंटू एम है, इस चीज को, इस चीज को अपन क्या लिख सकते हैं, जी इंटू एम को जी नॉट इंटू क्या देगा बताओ, आर स्क्वायर, ठीक है ना, अपॉन टू स्मॉल are को अपन लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, आर प्लस क्या देगा, एच हो जाएगा। अपन जानते हैं कि सरफेस पे जी नॉट इक्वल टू क्या होता है, G M upon R square, तो जी एम इक्वल टू क्या हो जाएगा, जी इंटू आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना, G naught into R square लिख दिया मैंने, जी इंटू कैपिटल एम को, तो minus M G naught R square upon two R plus H, तो minus M G naught R square upon two R plus H, third option will be correct. तो क्वेश्चन सोल्व करने के बाद में जो ऑप्शन अपन टिक करते हैं वो भी बहुत अपने को केयरफुली ऑल फिलअप करना होता है, ठीक है, नहीं तो सिली मिस्टेक के चांस बढ़ जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं बच्चों। The earth E moves in an elliptical orbit with the sun S at one of the foci as shown in figure. Its speed of motion will be maximum. देखो मैक्सिमम स्पीड आपको पता है कि by conservation of angular momentum law अपन जानते हैं कि we are equal to क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ से v inversely proportional to the R. अब v आपको क्या करना है, मैक्सिमम, तो आर वो क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए, और आर मिनिमम कहाँ पे हो जाएगा, ए पे हो जाएगा, तो ए पे, तो आंसर अपना ए आ गया, second option will be correct, ठीक है। चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं फिर अपन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या करें, a particle is moving in a uniform speed in circular orbit of radius r in a central force inversely proportional to the nth power of r. If the period of rotation of the particle is t, then तो t की आपको r पे डिपेंडेंसी है वो पता करनी है। तो ध्यान से देखना, देखो आपको ऐसा बोला जा रहा है कि फोर्स है, central force inversely proportional to one upon r to the power n बोला जा रहा है। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं यहाँ से, simply F equals to K upon R to the power N, और यही अपने को सेंट्रिपेटल फोर्स प्रोवाइड करेगा। तो इसको अपन लिख सकते हैं M V square upon R हो गया। तो यहाँ से अपने पास में we square क्या बन जाएगा, तो V square equals to, V square equals to बन जाएगा के अपॉन क्या हो जाएगा एम, और आर की पावर क्या हो जाएगा बताओ, वन माइनस एन हो गया। और यहाँ से अगर अपन बात करते हैं वी की बात करते हैं तो v equals to क्या बन जाएगा बताओ, root of K over O M और आर की power one minus N divided by two आ गया। अब यहाँ से अपने को टाइम पीरियड कैलकुलेट करना है, तो देखिएगा ध्यान से, देखो टी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा two pi R by V, तो टी प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा आर अपॉन we, तो प्रोपोर्शनल टू आर की power one upon V, V क्या हो जाएगा बताओ, R to the power one minus N divided by two. अब इसके बाद इसको अपन लिख सकते हैं प्रोपोर्शनल टू आर की पावर वन, इसके बाद minus one minus N divided by two आ गया। तो फिर उसके बाद इसको अपन क्या सोल्व कर सकते हैं बताओ, T is proportional to R to the power, अब ध्यान से देखना, देखो two minus one, one minus minus plus हो जाएगा, तो इसको अपन लिख सकते हैं one plus N divided by two. तो T is directly proportional to N plus one by two या one plus N by two, तो आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो रहा है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है देखिएगा, two identical satellites A and B are circulating round the earth at the height of R and two R. अब यहाँ पे आपको हाइट दे रखी है, ये ऑर्बिटल रेडियस नहीं दे रखी है। कई बार आप डायरेक्टली अपन आर और टू are foot करके आंसर निकालने की कोशिश करते हैं, या तो आंसर आता ही नहीं है या फिर गलत आंसर आ जाता है। तो यहाँ पे अपने को हाइट दे रखी है respectively. The ratio of kinetic energy A to that of B. अब ध्यान से देखना, देखो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, kinetic energy G capital M small M upon two R, ठीक है। तो kinetic energy inversely proportional to the small R, small R equal to क्या होता है आर प्लस एच, तो आर प्लस एच हो जाएगा। तो अपन लिख सकते हैं के किसका? Kinetic energy of A to that of B, kinetic energy of A, kinetic energy of B upon, सबसे पहले ए की बात करते हैं, आर प्लस ए की जो हाइट है वो क्या दे रखी है अपने को, आर दे रखी है, तो आर कर देंगे, आर प्लस बी की जो हाइट है वो अपने को क्या गिवन है भाई, टू आर है, तो टू आर प्लस are कितना देगा, थ्री आर अपॉन क्या देगा बताओ, टू आर, तो रेशियो बन जाएगा आपके पास three ratio two, fourth option will be correct. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। ये कह रहा है कि at some point the gravitational potential and also the gravitational field due to earth is zero, the point is at, obviously infinity पे होगा। तो अपन बात करते हैं कि ई इक्वल टू क्या बनता है बताओ, G M upon R square, और we equal to क्या बनता है बताओ, minus G M upon R. तो अपन बात करते हैं at infinite, at infinite E बराबर क्या हो जाएगा बताओ, जीरो, और वी है वो भी क्या बन जाएगा बताओ, जीरो बन जाएगा। तो ये इनफाइनाइट होता है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन, question number 31, variation of gravitational potential with distance from centre of uniform solid sphere is given by. Uniform solid sphere की बात करते हैं तो सबसे पहली बात है कि जो सेंटर है, सेंटर पे क्या होता है, V naught equal to minus three G capital M divided by two R होता है। इसके बाद सरफेस पे बात करते हैं तो सरफेस पे क्या होता है बताओ, minus G capital M divided by capital R. और फिर उसके बाद इनसाइड पॉइंट्स की बात करते हैं, सॉरी आउटसाइड पॉइंट्स की, तो आउटसाइड पॉइंट्स पे क्या हो जाएगा बताओ, इसको अपन बोल सकते हैं minus G capital M divided by small R. तो ये सेंटर, ये सरफेस हो गया, और फिर उसके बाद ये क्या हो जाएगा, आउटसाइड पॉइंट्स हो जाएंगे, ठीक है ना। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट चला जाएगा। ओके, ये पोटेंशियल हो गया। चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, फिर अपन क्या करें, if orbital radius of satellite is increased, then orbital radius kinetic energy की बात कर रहा है, पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहा है, टोटल एनर्जी की बात कर रहा है, और फिर उसके बाद में टाइम पीरियड की बात कर रहा है। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है बताओ, इसको अपन बोल सकते हैं G capital M small M upon two R. Potential energy क्या होती है बताओ, minus G capital M small M upon R. और टोटल एनर्जी क्या होती है बताओ, इसको अपन लिख सकते हैं minus G capital M small M divided by two R हो जाएगी। और टाइम पीरियड की बात करते हैं, टी प्रोपोर्शनल टू आर की पावर क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा। चलो चेक करते हैं, तो आर को अगर अपन इंक्रीज करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाती है बताओ, डिक्रीज हो जाती है। अब ये इंक्रीज बोल रखा है, गलत हो गया statement. Potential energy of satellite decreases, अब ध्यान से देखना, देखो आर को अपन क्या करते हैं, इंक्रीज करवाते हैं, तो आर अगर इंक्रीज होगा तो पोटेंशियल एनर्जी वो क्या हो जाएगी बताओ, वो भी इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि माइनस में है, तो पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी। तो ये वाला स्टेटमेंट भी गलत हो गया।
थर्ड कह रहा है कि total energy of satellite increase. Yes, total energy क्या होती है, इंक्रीज होती है, क्योंकि आर को अगर अपन इंक्रीज करवाते हैं तो मैग्नीट्यूड है वो डिक्रीज होता है, बट नेगेटिव में तो टोटल एनर्जी वो क्या होती है, इंक्रीज होती है। आपको पता है कि इनफाइनाइट पे टोटल एनर्जी क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है, जो कि मैक्सिमम होती है, ठीक है ना। तो थर्ड स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। Time period of satellite decreases, R अगर इंक्रीज होगा तो टाइम पीरियड वो डिक्रीज नहीं होगा, टाइम पीरियड वो भी क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो ये वाला स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, गलत। तो आपका थर्ड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं फिर अपन। Variation of time period of revolution for a satellite with orbital radius is given by, अभी अभी मैंने आपको बताया था कि T square proportional to R cube होता है, तो टी प्रोपोर्शनल टू आर की पावर थ्री बाई टू। तो यहाँ पे पैराबोला बनेगा, टी की पावर कितनी देगी वन, इसकी पावर कितनी देगी थ्री बाई टू। तो यहाँ पे टी की पावर कम है तो ग्राफ को अपन टी की तरफ बेंड कर देंगे, second option will be correct, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। ये तो मैंने आपको बता ही रखा है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था। Figure shows the variation of energy with the orbital radius r of a satellite in circular motion, mark the correct statement. देखो बच्चों काइनेटिक एनर्जी फिर से लिख देता हूँ, अभी मैंने आपको जस्ट लिख के बताया था, G capital M small m divided by क्या हो जाएगा टू आर. पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी माइनस का G capital M small m divided by R, और टोटल एनर्जी क्या होती है बताओ, माइनस का G capital M small m divided by two R हो जाएगा, ठीक है ना। तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी पॉजिटिव, तो ए तो क्या हो जाएगी बताओ काइनेटिक एनर्जी, और सबसे ज्यादा क्या होती है पोटेंशियल एनर्जी, तो ये क्या हो जाएगी बताओ पोटेंशियल एनर्जी, सी क्या हो जाएगी टोटल एनर्जी। तो देख लो ए काइनेटिक एनर्जी, तो ए क्या हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी, बी क्या हो जाएगा A kinetic energy, B potential energy, और सी क्या हो जाएगा टोटल एनर्जी। थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट जा रहा है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 क्या कह रहा है, a satellite is revolving around a planet, what is the percentage increase required in kinetic energy to escape the satellite. अब ध्यान से देखना, देखो अपने को पता है कि जो बाइंडिंग एनर्जी होती है, बाइंडिंग एनर्जी इक्वल टू क्या होता है माइनस ऑफ टोटल एनर्जी, ठीक है ना। और इसको अपन लिख सकते हैं G capital M small m divided by two R हो जाएगा, और ये किसके बराबर होता है काइनेटिक एनर्जी के बराबर होती है। तो binding energy equal to kinetic energy, इसका मतलब ये हुआ कि काइनेटिक एनर्जी की बराबर एनर्जी अपने को इसको सप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है ना। That mean kinetic energy को 100% से आपको इंक्रीज करवाना पड़ेगा, काइनेटिक एनर्जी को डबल करना पड़ेगा। तो काइनेटिक एनर्जी में कितना देगा 100%। बहुत सारे बच्चों ने इसके अंदर ये वाला टिक किया होगा forty one, forty one point four percent, क्योंकि ये जो आंसर है वो ऑन टिप्स होता है, याद कर का होता है, बट वो स्पीड का होता है, ठीक है ना। कई सारे बच्चों की यहाँ पे इसीलिए मिस्टेक हुई होगी ऑब्वियसली।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। A particle is released in gravitational field and it is free to move then. बहुत आसान सा क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल है, कंसेप्चुअल है। अगर अपन ग्रेविटेशनल फील्ड में किसी भी पार्टिकल को रिलीज करते हैं तो इस पे ग्रेविटी का फोर्स लगता है, ठीक है ना। और फोर्स है वो क्या करता है, जैसे मान के चलेगा इधर की तरफ इस प्रकार से फील्ड है, इधर की तरफ फील्ड है, ये अपने पास हो जाएगा ई वेक्टर, ग्रेविटेशनल फील्ड हो गया। पार्टिकल को आपने रिलीज कर दिया तो पार्टिकल इस प्रकार से इधर की तरफ फोर्स एक्सपीरियंस करेगा और पार्टिकल इस प्रकार से इधर की तरफ मूव करेगा और पार्टिकल इधर की तरफ मूव करेगा तो इस पे ग्रेविटी है वो क्या करेगी, वर्क डन करेगी। और ग्रेविटी अगर वर्क डन करती है तो इस केस में इसकी पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होती है। अगर अपन ग्रेविटी के अगेंस्ट वर्क डन करेंगे तो पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगी, और ग्रेविटी अगर पॉजिटिव वर्क कर रही है तो इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो अपन बात करते हैं कि change in potential energy equals to minus होता है वर्क डन बाय ग्रेविटी। यहाँ पे जो वर्क डन बाय ग्रेविटी है वो क्या देगा, पॉजिटिव, तो minus work done by gravity positive, तो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कैसा देगा, नेगेटिव देगा, तो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो potential energy will decrease, potential energy increase गलत, पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज ये सही हो गया। Kinetic energy remains constant, no. यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी में जो डिक्रीज होता है वही काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीज हो रहा है, स्पीड बढ़ेगी ना। इसका आप सिंपल सा एग्जांपल देख सकते हैं कि किसी भी जैसे ऑब्जेक्ट को अगर मैं फ्री फॉल करवाता हूँ, रिलीज करवाता हूँ, तो ये नीचे की तरफ मूव करेगा, आपने फ्री कर दिया तो free to fall, free to move, free कर, फ्री है मूव करने के लिए। अब ग्रेविटी इस पे पॉजिटिव वर्क करेगी, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी, पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, डिक्रीज होती है, ठीक है ना। सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा। चलिए बच्चों, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अपन देखते हैं 37, escape velocity of projectile from surface of earth is. अब आपको पता है, मैंने आपको पहले बता दिया था कि एस्केप वेलोसिटी है, जैसे अर्थ है, अर्थ से अगर आप किसको परपेंडिकुलर डायरेक्शन में सरफेस के परपेंडिकुलर इधर की तरफ फेंकोगे तो भी वीई स्पीड आपको देनी पड़ेगी, किसी एंगल पे फेंकोगे तो भी वीई स्पीड आपको देनी पड़ेगी, सरफेस के पैरेलल इस प्रकार से इधर की तरफ फेंकोगे तो भी वीई स्पीड देनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो इंडिपेंडेंट फ्रॉम थीटा, ठीक है ना। और we equal to क्या होता है, root of two G into R, theta का कोई रोल नहीं इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, शानदार सा क्वेश्चन है। Two particles each of mass m are separated by distance r, intensity of gravitational field is correctly given by. देखो अपने पास में दो पार्टिकल्स हैं, एक तो पार्टिकल इस प्रकार से यहाँ पे m है, एक पार्टिकल यहाँ पे अपने पास m है। अब यहाँ पे जो मिड पॉइंट है वहां पे e कितना देगा बताओ, जीरो देगा, ठीक है ना, यहाँ पे e zero देगा। अब इसके बाद अपन बात करते हैं इधर की तरफ, अगर मैं इधर की तरफ किसी पार्टिकल को रखता हूँ तो ये क्या करता है, इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, तो इधर की तरफ हो गया।
इधर की तरफ जो ई है वो क्या होता है, पॉजिटिव होता है। और अगर इधर की तरफ किसी पार्टिकल को रखता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे इसको ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, तो इधर की तरफ जो ई है वो नेगेटिव डायरेक्शन हो गया, ये नेगेटिव डायरेक्शन हो गई, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या होता है, जीरो होता है। तो अपन देख सकते हैं कि इस पार्टिकल के इधर की तरफ पॉजिटिव, ये पॉजिटिव है, इस पार्टिकल के इधर की तरफ नेगेटिव, ये नेगेटिव है। इसके इधर की तरफ अपन देखते हैं तो क्या बन जाएगा, देखो यहाँ पे इसके आसपास में देखेंगे यहाँ पे, तो ये इसको क्या करता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, इधर की तरफ फोर्स लगाता है पॉजिटिव, तो इसके इधर की तरफ पॉजिटिव, ये पॉजिटिव हो गया। इसके इधर की तरफ यहाँ पे रखते हैं तो ये क्या करता है, इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, नेगेटिव हो गया, ये नेगेटिव हो गया, और बीच में देखो जीरो हो गया। तो इस प्रकार से आप इसको चेक कर सकते हैं, ये ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट चला जाएगा, first first option will be correct, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। A tunnel is formed along the diameter of a uniform solid sphere. A particle of mass m is released along this tunnel from surface. Then देखो ध्यान से, ये कोई सॉलिड स्फीयर है और इसके डायमीटर के अलोंग आपने इस प्रकार से कोई भी एक टनल का फॉर्मेशन कर दिया है और ये इस प्रकार से सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड कर देता हूँ इसको मैं, यहाँ से सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे आपने कोई भी पार्टिकल रख दिया, इस पार्टिकल का मास कितना हो जाएगा, एम हो जाएगा। तो इस पे फोर्स है, फोर्स इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, एम इंटू ई जी हो जाएगा। तो एम को अपन क्या लिख देंगे, एम लिख देंगे, और ई जी इक्वल टू क्या बन जाएगा, माइनस का G capital M X upon क्या देगा, आर क्यूब हो जाएगा। तो यहाँ से अपने पास एफ इक्वल टू क्या बन जाएगा बताओ, माइनस का G capital M small M upon R cube into क्या हो जाएगा भाई, एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ से ये F equal to minus K X को फॉलो कर रहा है, ठीक है ना, इसको इससे कंपेयर करवा सकते हैं। तो यहाँ पे ये अपने पास के की वैल्यू आ जाएगी, तो ये क्या कर रहा है, यहाँ पे एस एच एम करेगा, क्या करेगा, एस एच एम, तो it will perform S H M, ठीक है ना। यहाँ से सरफेस से अगर अपन इसको रिलीज कर देंगे तो ये क्या करता है, इसकी यहाँ पे वेलोसिटी जीरो है, फिर उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी वेलोसिटी इंक्रीज होगी, फिर उसके बाद यहाँ पे मीन पोजीशन पे वेलोसिटी मैक्सिमम हो जाएगी, और फिर उसके बाद इधर की तरफ जाने पे इसकी वेलोसिटी डिक्रीज होगी, और यहाँ पे वापस जीरो हो जाएगी, और फिर ग्रेविटी की वजह से वापस से अट्रैक्ट होकर के इधर की तरफ आ जाएगा। और इस प्रकार से ये क्या करता है, इस प्रकार से एस एच एम करता रहता है। अब अगर ये अर्थ है तो इसका time period of S H M कितना होता है, ये होता है 84.6 मिनट, ठीक है ना। इसको अपन पुट भी कर सकते हैं, देखो यहाँ पे टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, two pi root of M by K, तो एम का तो एम आ गया, और के को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, G capital M small M upon क्या हो जाएगा, आर क्यूब हो गया। यहाँ पे एम से अपन क्या करेंगे, एम को कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहाँ से टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, two pi इसके बाद रूट ऑफ जी एम को अपन क्या लिख सकते हैं, जी इंटू are square, तो आर अपॉन जी हो गया, और वैल्यू पुट कर देंगे तो अपने पास आ जाएगा 84.6 मिनट, ये इसका टाइम पीरियड हो जाएगा, ठीक है ना। ये अर्थ के केस में बात बता रहा हूं मैं, ये सॉलिड स्फीयर के लिए नहीं है। सॉलिड स्फीयर के लिए तो आर बाई जी से अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर अपना करेक्ट हो चुका है। 39 क्वेश्चन अपने कंप्लीट हो चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, gravitational force is always conservative in nature, ठीक है बात। ऑलवेज अट्रैक्टिव इन नेचर, बिल्कुल ठीक है। इंडिपेंडेंट फ्रॉम मीडियम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा, ऑल ऑफ these, सारे के सारे जो स्टेटमेंट्स है वो करेक्ट है। ओके बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। ये कह रहा है कि three particles each of mass m are placed at vertices of an equilateral triangle of side A, ठीक है ना। ये अपने पास कोई भी इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यहाँ पे अपन m रखते हैं, यहाँ पे m रखा हुआ है, यहाँ पे भी अपन m रख रखा है, ये a हो गया, a हो गया, a हो गया। इसकी पोटेंशियल एनर्जी निकाल दो तो क्या बन जाएगा, u equals to one two three, तीन पेयर्स बन रहे हैं, तो माइनस कितना हो जाएगा, G M square upon A, ये तो एक पेयर की होगी, इंटू क्या कर देंगे 3, तो ये बन जाएगा माइनस का three G M square upon A, ये इसकी इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी। अब आपको बोला जा रहा है कि इसको आपको इन्फिनिटी पे भेजना है, किसी एक को आपने इन्फिनिटी पे भेज दिया, इसको आपने इन्फिनिटी पे भेज दिया, तो ये एक ही पेयर बचा, तो यहाँ पर आपके पास you final equal to क्या बन जाएगा, minus G M square upon A. और वर्क डन की बात कर रहे हैं तो change in potential energy obviously, क्योंकि कंजर्वेटिव फोर्स है तो U final minus U initial कर देंगे, तो ये बन जाएगा two G M square upon A, two G M square upon A. Third option will be correct, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा बच्चों। A satellite is revolving in circular orbit around a planet. If kinetic energy of satellite is increased by 20% then, बहुत सारे बच्चे इसके अंदर अलग-अलग चीज सोचते हैं। मैं आपको बता दूं कि सर्कुलर ऑर्बिट है, यहां पर जैसे मान के चलेगा ये क्या बन जाएगा अपना प्लेनेट हो गया, और ये यहाँ पे सैटेलाइट इसके चारों ओर चक्कर लगा रहा है, ये सर्कुलर ऑर्बिट होगी। अब जैसे मान के चलेगा यहाँ पर अपन इसकी क्या करते हैं, अगर इसकी काइनेटिक एनर्जी को 20% से इंक्रीज करवा देते हैं तो ऑब्वियसली वापस ये इसी पॉइंट से आएगा, बट एनर्जी अगर इसकी इंक्रीज हो गई है तो ये इस प्रकार से इधर की तरफ ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा और इस प्रकार से इस पाथ को फॉलो करने लग जाएगा। और इसका ये वाला जो पाथ है इसको अपन क्या बोल सकते हैं बताओ, ये एलिप्टिकल ऑर्बिट हो गई। तो ध्यान से देखना, देखो अगर इसकी एनर्जी को अपन, काइनेटिक एनर्जी को अपन 20% से इंक्रीज करवाते हैं तो इस केस में इसका पाथ कैसा हो जाएगा, एलिप्टिकल हो जाएगा। और अगर इसकी काइनेटिक एनर्जी को अपना 100% से इंक्रीज करवा देंगे तो इस केस में ये एस्केप कर जाएगा, जैसे कि अपन पहले डिस्कस कर चुके हैं। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं फिर अपन, तो इसका थर्ड आंसर आ जाएगा ना, ये फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा, it will move in elliptical orbit, fourth option आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं अपन। Gravity is not necessary for viscosity, viscosity के लिए ग्रेविटी की रिक्वायरमेंट नहीं होती। मोशन ऑफ प्लेनेट्स होती है हंड्रेड परसेंट, बायोएंट फोर्स के लिए भी ग्रेविटी चाहिए होती है। मूविंग ऑन ग्राउंड, ग्राउंड पे अपन चलते हैं, ग्रेविटी की रिक्वायरमेंट अपने को होती है, क्योंकि ग्राउंड पे चलते हैं फ्रिक्शन है वो रिक्वायर्ड होता है, और फ्रिक्शन है उसके लिए अपना जो वेट है वो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना, तो इसके लिए भी ग्रेविटी की रिक्वायरमेंट होती है। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तो विस्कोसिटी इसका आंसर आ जाएगा। Intensity of gravitational field at a surface of solid sphere of mass m and radius r is E. If now it is contracted up to half radius, the intensity of gravitational field at the same distance r from center. देखो क्या है कि सबसे पहले ये अपने पास कोई स्फीयर था, सॉलिड स्फीयर, ठीक है, और यहाँ पे इस पॉइंट पर अपने को इंटेंसिटी दे रखी है, कितनी दे रखी है, ई दे रखी है, तो अपन लिख सकते हैं ई इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, सरफेस पे G M upon R square हो जाएगा, ये इसकी रेडियस क्या हो जाएगी आर। अब क्या होता है ध्यान से देखना, देखो ये इस प्रकार से कॉन्ट्रैक्ट होकर के अपने रेडियस से उसको हाफ कर लेता है, इसमें कॉन्ट्रैक्शन हो चुका है, रेडियस इसकी हाफ हो गई, तो कॉन्ट्रैक्शन से मास में तो कोई चेंज आता नहीं एम, और सेम डिस्टेंस सेंटर से सेम डिस्टेंस आर पे, इसी डिस्टेंस पर आपको ई कैलकुलेट करना है, तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, E dash equal to G mass M, distance वही है आर स्क्वायर, तो ई डैश किसके बराबर हो जाएगा, ई के बराबर हो जाएगा, तो ई डैश किसके बराबर हो जाएगा, ई के बराबर। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। कई सारे बच्चे क्या करते हैं, पता नहीं मतलब क्या सोचते हैं, वो ऐसे कर देते हैं कि जो रेडियस है वो हाफ हो गई, रेडियस हाफ हो गई, तो फिर उसके बाद वन बाई टू का square one by four, four ही हो जाता है, ठीक है ना। क्वेश्चन ढंग से पढ़ते नहीं है, प्रॉपर फॉर्मूला अप्लाई करो, प्रॉपर कंसेप्ट अप्लाई करो, सही आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। आधा अधूरा जो कंसेप्ट होता है वो हमेशा क्वेश्चन गलत करवाता है आपका। Gravitational potential in region is given by v equals to two x square, ठीक है ना। Gravitational field at x equals to two metre is, तो अपन जानते हैं ई इक्वल्स टू क्या बनता है बताओ, माइनस का dv upon D x होता है, तो माइनस का ये टू एक्स स्क्वायर का कितना देगा, फोर एक्स हो गया, तो माइनस का फोर हो गया, एक्स को अपन क्या बोल देंगे, टू बोल देंगे, तो ये क्या बनेगा माइनस का एट, इसको अपन आई केप भी बोल देंगे, तो माइनस एट का eight I cap, minus eight I cap हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। सिंपल सा रिलेशन होता है, सीधा आंसर अपन यहाँ से निकाल सकते हैं।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बढ़िया शानदार वाला क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखना। देखो बच्चों, कुल मिलाकर के 45 क्वेश्चन अब तक अपन डिस्कस कर चुके हैं, यानी ग्रेविटेशन का जो पोर्शन है वो अपन ने कंप्लीट कर लिया है। हर टॉपिक से शानदार शानदार क्वेश्चन है वो मैंने पिक किए हैं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोगों ने काफी अच्छे से पेपर किया होगा, एंजॉय किया होगा। चलिए अब अपन अगला पोर्शन देखते हैं एसएचएम का। The minimum phase difference between two simple harmonic oscillations y one equals to one by two, ये देर का है। तो सबसे पहले अपन लिख सकते हैं वाई वन। देखो वाई वन के लिए अपन लिख सकते हैं साइन वन बाई टू, इधर की तरफ तो कितना देगा बताओ, वन बाई टू, और ये क्या बन जाएगा बताओ, root three by two, root three by two. तो इसका रिजल्टेंट आ जाएगा इस प्रकार से इधर की तरफ। यहाँ पे इसको अपन क्या लिख सकते हैं, थीटा, और यहाँ से थीटा इक्वल्स टू कितना देगा भाई, tan theta equals to root three by two upon one by two, तो थीटा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, और सिक्सटी डिग्री को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, पाई बाई थ्री लिख देंगे, ये थीटा आ गया। तो यहाँ से ये अपने पास आ जाएगा इस प्रकार से वाई वन आ जाएगा। तो वाई वन की इक्वेशन क्या लिख सकते हैं बताओ, y one equals to square कर देंगे, वन बाई टू का स्क्वायर क्या देगा one by four, root three by two का three by four, one by four plus three by four कितना देगा वन, ठीक है ना, लिख देता हूं मैं। तो इसका जो एम्पलीट्यूड है ये क्या बन जाएगा बताओ, one by four plus three by four, इसके बाद इसका ऐड करके रूट कर देंगे तो क्या बन जाएगा वन बाई वन, ये वन ही आ गया। तो एम्पलीट्यूड कितना देगा वन, इसके बाद है साइन और ओमेगा टी प्लस इसकी जो फेज है वो क्या बन जाएगा पाई बाई थ्री बन जाएगा। ओके, और अगला क्या देगा वाई टू टू क्या देगा sine omega t cos omega t, तो इसको चलो लिखते हैं अपन साइन ओमेगा टी, इधर की तरफ भी वन, इधर की तरफ भी वन हो गया, बीच में से आ जाएगा वाई टू, तो वाई टू इक्वल टू क्या बन, बन जाएगा, ये आपके पास में फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बन गया, एम्पलीट्यूड वन वन में कितना देगा रूट टू देगा, तो वाई टू इक्वल टू कितना देगा बताओ रूट टू साइन, इसके बाद omega t plus pi by four कर दो इसको आप। और फेज डिफरेंस की बात करते हैं, pi by three minus five by four, तो दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो पाई बाई ट्वेल्व, ये मिनिमम फेज डिफरेंस आ जाएगा। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा। तो इस प्रकार से अगर आपको दो एसएसएम का इक्वेशन लिख रखा है, दे रखा है, तो आप क्या करें, दोनों का फेजर डायग्राम बनाएं और दोनों की जो रिजल्टेंट इक्वेशन है वो आप लिखें और फिर उसके बाद दोनों के बीच का फेज डिफरेंस आप कैलकुलेट करके आंसर बता सकते हैं। ठीक है, चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करें, two particles P and Q start from origin and execute simple harmonic motions along x axis, ठीक है ना, with same amplitude but periods. देखो सबसे पहली बात है दोनों का जो ए है वो क्या हो जाएगा बताओ, सेम हो जाएगा, और जो टाइम पीरियड्स है वो आपको थ्री सेकेंड और सिक्स सेकेंड्स, तो टी वन इक्वल टू कितना देगा थ्री, और टी टू इक्वल टू क्या बन जाएगा बताओ सिक्स बन जाएगा। ठीक है ना, respectively. अब ये बोला जा रहा है कि the ratio of the velocities of P and Q when they meet is, जब दोनों मिलते हैं तो वेलोसिटी का रेशियो आपको पूछा जा रहा है। तो सबसे पहली बात करते कि v equals to क्या देगा, omega root of A square minus क्या देगा बताओ, एक्स स्क्वायर। अब सबसे पहली बात है दोनों का एम्पलीट्यूड सेम है, जब दोनों एक दूसरे से मिलते हैं तो दोनों का एक्स भी सेम हो जाएगा, पोजीशन भी सेम हो जाएगी, दोनों का डिस्प्लेसमेंट भी सेम हो जाएगा। दोनों जब मिलेंगे तो दोनों का डिस्प्लेसमेंट ऑब्वियसली सेम होगा, सेम पोजीशन पे दोनों की मीटिंग होगी। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं कि v is directly proportional to omega, omega is to two pi by T, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या देगा t। तो यहाँ से अपने पास में v1 upon क्या देगा v2, P और Q का, तो P का जो टाइम पीरियड है P और Q, देखो यहाँ पे कई बार क्या होता है कि जैसे ये आंसर दे रखा one by two, one ratio two, two ratio one, two ratio three, three ratio two. ऐसे क्वेश्चन पे आपको ये देखना है कि किसका किसके रेस्पेक्ट में रेशियो अपने को निकालना है। अपन एकदम बिल्कुल सही ढंग से कंसेप्ट अप्लाई करते हैं, वैल्यू भी सही ढंग से पुट करते हैं, ठीक है ना, बट फिर भी अपन गलत आंसर टिक करके आ जाते हैं। क्योंकि यहाँ पे कई बार क्या होता है क्वेश्चन चालाकी कर देता है, क्योंकि यहाँ पे मैंने बोल रखा है पी एंड क्यू, यहाँ पे मैं बोल दूँगा velocity of Q and P, उल्टा दे दिया तो रेशियो वो भी चेंज हो जाता है। ध्यान रखना होता है, प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत कंपलसरी चीज है। तो सबसे पहली बात है पी का क्यू के रेस्पेक्ट में, तो पी का जो टाइम पीरियड है वो कितना देगा तो थ्री, और ये कितना देगा सिक्स, तो सिक्स बाई थ्री कितना देगा आपके पास टू रेशियो वन, तो टू रेशियो वन आपका सेकंड ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। Starting from the origin a body oscillates simple harmonically with a period of 2 seconds. After what time will the kinetic energy be 75% of its total energy? Kinetic energy है वो 75% मतलब क्या हो जाएगा three by four percent of total energy. तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी बताओ, half K A square cos square omega t equals to क्या हो जाएगा थ्री बाई फोर। टोटल एनर्जी क्या होती है हाफ के ए स्क्वायर, तो हाफ के स्क्वायर से हाफ के स्क्वायर को कैंसिल आउट कर दो, यहाँ से आपके पास है cos square omega t equals to क्या बन जाएगा बताओ थ्री बाई फोर। तो यहाँ से आपके पास है cos omega t equals to क्या बन जाएगा बताओ रूट थ्री बाई टू, और रूट थ्री बाई टू मतलब क्या हो जाएगा कोस थर्टी, तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं बताओ कोस थर्टी मतलब क्या हो जाएगा पाई बाई सिक्स हो जाएगा। तो कंपेयर कर देंगे तो omega t equals to pi by six हो गया, तो ओमेगा टी इक्वल्स टू क्या देगा पाई बाई सिक्स हो गया। तो यहाँ से टी इक्वल्स टू क्या बन जाएगा pi by six into omega, तो पाई बाई सिक्स और ओमेगा को अपन क्या बोल सकते हैं बताओ two pi upon T, pi से पाई को कैंसिल आउट कर देंगे तो ये आपके पास हो जाएगा टी बाई ट्वेल्व, और टाइम पीरियड अपने को कितना देर का टू सेकंड देर का, तो टू बाई ट्वेल्व कितना देगा आपके पास वन बाई सिक्स सेकंड आ जाएगा। तो वन बाई सिक्स सेकंड आपका फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर अपन।
देखिए क्या करें, the velocity of a body executing SHM is 7 centimeter per second and 10 centimeter per second when its displacement from the mean position is 4 centimeter and 3 centimeter respectively. The amplitude of oscillation will be. देखो v equals to omega root of a square minus x square, ये फॉर्मूला लगा दो। सबसे पहली बात है कि वेलोसिटी कितनी देर की, 7 equals to omega root of a square, ये अपने को कैलकुलेट करना है, माइनस क्या देगा एक्स स्क्वायर। तो 7 कब है बताओ, जब इसकी पोजीशन कहाँ पे हो जाएगी 4 सेंटीमीटर पे, तो 4 का स्क्वायर कितना देगा बताओ 16। इसके बाद में वेलोसिटी कितने देगी 10 equals to omega root of a square minus displacement कितना देगा 3, 3 का स्क्वायर कितना देगा 9 हो जाएगा। चलिए दोनों को स्क्वायर करके अपॉन कर देते तो 7 का स्क्वायर कितना देगा 49 डिवाइडेड बाई 10 का कितना देगा 100 इक्वल्स टू ओमेगा को कैंसिल आउट कर दिया अपन ने, तो ये बन जाएगा आपके पास ए स्क्वायर माइनस क्या देगा 16 और अपॉन क्या देगा ए स्क्वायर माइनस का 9 हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये क्या बन जाएगा बताओ 49 ए स्क्वायर माइनस इसके बाद में 49 इंटू नाइन, 49 इंटू क्या देगा 9 हो गया, ठीक है ना, इक्वल्स टू इसको अपन बोल देंगे 100 ए स्क्वायर माइनस क्या देगा 1600 आ जाएगा। समझ गए बात आप? और अगर इसको अपन सोल्व करते हैं तो यहाँ से अपने पास ए स्क्वायर से इसका रूट करेंगे तो ए की वैल्यू अपने पास आ जाएगी 4.75। कैलकुलेशन आप कर ही लोगे, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा, ठीक है ना। 49 इंटू नाइन को आप मल्टीप्लाई कर देना और फिर उसके बाद में इसको आप इधर ले आना और इसको उधर ले आना, 51 ए स्क्वायर आ जाएगा, तो ए स्क्वायर के लिए 51 से इसको डिवाइड करना है और फिर उसके बाद उसका रूट कर दोगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी आपके पास है डायरेक्टली, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, select the wrong statement, each SHM is periodic motion. चलो देख लेते हैं। सबसे पहले क्या होता है आपके पास में पीरियोडिक मोशन होता है, फिर उसके बाद में क्या होता है ऑसिलेटरी मोशन होता है, और फिर उसके बाद में क्या आता है बताओ एसएचएम आता है। अब देखो सारे के सारे जो एसएचएम होते हैं वो ऑसिलेटरी मोशन होते हैं, सारे ऑसिलेटरी पीरियोडिक मोशन होते हैं, सारे पीरियोडिक मोशन ऑसिलेटरी मोशन नहीं होते। All oscillatory motions are not simple harmonic motion. Each SHM is periodic motion, periodic motion है क्या? गलत हो गया। Each SHM is oscillatory motion, SHM oscillatory motion है क्या? बिल्कुल ठीक है। तो each SHM is periodic motion wrong statement, तो बिल्कुल ठीक है। Each SHM, SHM is periodic motion, तो एसएचएम है वो तो पीरियोडिक मोशन तो है ही, बिल्कुल ठीक हो गया, सॉरी ये करेक्ट स्टेटमेंट है। Each SHM is oscillatory motion, SHM oscillatory motion है क्या? Yes. Each vibrational motion is SHM, तो क्या हर वाइब्रेशनल मोशन एसएचएम होती है क्या?
अब ध्यान से देखना, देखो अगर F is directly proportional to minus x है तभी एसएचएम होगी। वाइब्रेशनल मोशन एसएचएम हो ये कोई कंपलसरी नहीं है, क्योंकि फोर्स है वो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना चाहिए, ये एसएचएम की प्राइम रिक्वायरमेंट होती है। और वाइब्रेशनल मोशन में अपन ऐसा कह नहीं सकते, तो ये वाली बात क्या हो जाएगी बताओ, ये गलत है, ठीक है। एसएचएम में भी लीनियर और एंगुलर टाइप बिल्कुल जानते हैं अपन, होती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अपने को रॉन्ग स्टेटमेंट पूछ रखा है, तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन अपना यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। समझ गए बात आप? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या करें, a particle executing SHM with time period t and amplitude a from mean position, the mean velocity of the particle averaged over quarter oscillation. तो ध्यान से देखना, देखो यहां से पार्टिकल चला, यहां तक गया, तो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल की इसने बताओ, ए। टाइम कितना देगा बताओ, टी बाई फोर। ये आपके पास एवरेज वेलोसिटी आ गई, तो इसको अपन क्या बोल देंगे बताओ, फोर ए अपॉन टी। समझ गए, four A upon T, fourth option is correct, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, identical spring block systems oscillates in two arrangements, first and second and so on, the ratio of time period in the two arrangements. आपको बताया कि टाइम पीरियड टी इक्वल्स टू क्या होता है, two pi root of M upon K. अब यहाँ पे जो टाइम पीरियड है न तो थीटा पे डिपेंड करता है, और स्प्रिंग पेंडुलम में इसका टाइम पीरियड नई एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे डिपेंड करता है। इस पे भी थोड़ी देर बाद में एक क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है ना, लिफ्ट वाला क्वेश्चन पता आपको। तो यहाँ पे थीटा कुछ भी हो, टाइम पीरियड दोनों का सेम रहेगा, तो यहाँ पे वन रेशियो वन इसका आंसर आ जाएगा। तो बात सुना भी, स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम इसका टाइम पीरियड है वो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। Two springs of force constant k by 4 and 4, k by 5 are joined in series connected to a mass m. Frequency of oscillation very simple. तो 1 by K S formula है, इक्वल्स टू क्या होता है 1 by K A one, K by 4 और प्लस क्या देगा आपके पास है k by 5, ठीक है ना। तो 4 by K 5 by K कितना देगा आपके पास है 9 बाई के आ गया। तो यहाँ से आपके पास है के एस इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ, K upon nine. F equals to क्या होता है वन अपॉन टू पाई, ठीक है, रूट ऑफ के बाई एम, तो के कितना देगा के बाई नाइन, एम आ गया, नाइन का रूट कितना देगा थ्री, थ्री इंटू टू सिक्स, तो one upon six pi root of K upon M, ठीक है ना, one upon six pi root of K by M, one upon six pi root of K by M. एकदम बिल्कुल ध्यान से ऑप्शन को देख के अपन टिक कर देंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, ध्यान से देखना। देखो, a particle move according to the law x equals to a cos phi by t, the distance covered by it in time interval between t बराबर जीरो टू t बराबर थ्री सेकेंड्स। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि यहाँ पे a cos omega t, तो ओमेगा इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ, पाई बाई टी, और ओमेगा को अपन क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे टू पाई बाई टी लिख सकते हैं। तो यहाँ से अपने पास टी इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ, फोर सेकेंड बन जाएगा, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना, देखो टी बराबर जीरो पे अपने पास में जो x है वो कितना देगा बताओ, टी बराबर जीरो पे, टी बराबर जीरो पुट कर देंगे तो x बराबर कितना देगा, प्लस ए। तो यहाँ पे तो टी बराबर जीरो पर पार्टिकल था, टी बराबर वन फुट कर दोगे तो यहाँ पर आ जाएगा, इसके अंदर टी बराबर टू फुट करोगे तो पार्टिकल यहाँ पे आ जाएगा, और फिर उसके बाद टी बराबर थ्री फुट करोगे तो पार्टिकल यहाँ पे आ जाएगा। तो पार्टिकल यहाँ से यहाँ तक चला ए, यहाँ से यहाँ तक चला ए, फिर यहाँ से वापस यहाँ तक चला ए। तो टोटल डिस्टेंस कितना देगी इसकी बताओ, थ्री है। Second option will be correct, very simple. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है देखो, ये कह रहा है कि the amplitude of a particle represented by displacement equation, ये अपने को गिवन है। तो एम्पलीट्यूड अपने को पूछ रहा है, ये साइन है, ये कॉस है, pi by two phase difference होता है इसके बीच में, ये हो गया। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं बताओ, वन बाई रूट ए। इधर की तरफ क्या देगा बताओ, वन अपॉन, इसको अपन बोलेंगे रूट बी बोल देंगे, इसका एम्पलीट्यूड इधर की तरफ आ जाएगा ए। तो यहाँ से अपने पास a equal to one by root A का स्क्वायर क्या देगा, one by A, one by root B का स्क्वायर क्या देगा, वन बाई बी। इसको अपन क्या बोलेंगे, रूट कर देंगे। यहाँ से अपने पास में ए इंटू बी और इसके बाद ए प्लस क्या देगा बताओ, बी, इसका अपन क्या कर देंगे, रूट कर देंगे। तो यहाँ से अपने पास ए बराबर क्या बन जाएगा बताओ, आ गया आंसर। इसको अपन बोल देंगे root of A plus B upon root A into B. एक ही बात है, मतलब यहाँ पे ए की रूट लगा हुआ है, इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा अपना फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 55 कंप्लीट हो चुका है। 56 क्या करें, if length of simple pendulum decreases by 36%, T directly proportional क्या होता है, रूट ऑफ एल। अपन जानते हैं T equals to two pi root of L by G होता है, ठीक है ना। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं कि T dash upon T equals to root of L dash upon L. तो यहाँ से क्या बन जाएगा देखो, एल को तो अपन लिख देंगे, क्या लिख देंगे बताओ, एल लिख देंगे। 36% ही डिक्रीज कर दिया तो 0.64 इंटू एल, तो क्या हो जाएगा 0.8 आ जाएगा। तो यहाँ से टी डैश इक्वल्स टू कितना देगा, 0.8 इंटू टी, 20% से डिक्रीज हो जाएगा, तो 20% से डिक्रीज हो गया, ठीक है ना। 56 आपका क्वेश्चन हो चुका है, 20% का डिक्रीमेंट आ जाएगा टाइम पीरियड में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, time period of ए स्प्रिंग मास सिस्टम, देखो ध्यान से, यहाँ पे अपने को बिल्कुल ध्यान रखना, स्प्रिंग मास सिस्टम, तो ये जी से नीचे की तरफ आ रहा है, तो अपन जानते हैं कि जो टाइम पीरियड है वो जी पे डिपेंड करता ही नहीं है, ठीक है ना। तो टाइम पीरियड अब वो टी नॉट ही रहेगा, इसमें कोई चेंज ही नहीं आएगा, ठीक है। अगर ये अपना सिंपल पेंडुलम होता तो इस केस में अपन क्या करते, T equals to two pi root of L by G, G effective equals to क्या हो जाएगा, जी माइनस ए, फ्री फॉल कर रहा है तो A equals to G, G minus G equals to zero जाता और टाइम पीरियड अपन इनफाइनाइट कर देते हैं। तो कई सारे बच्चे ऑब्वियसली इसके अंदर इन्फिनिटी ये भी करके आए होंगे, ठीक है ना, तो उनका गलत हो गया, थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है अभी। Okay, a simple pendulum performs SHM about x equals to 0 with an amplitude A and time period t. The speed of a pendulum at x equals to a by 2 will be. तो v equals to क्या हो जाएगा, ओमेगा। ओमेगा को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, 2 pi by t root of a square minus x square. तो a square का क्या हो जाएगा, a square minus x equals to क्या हो जाएगा, a by 2, तो a by 2 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, a square divided by 4। तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं, 2 pi upon t. A square minus a square by 4 कितना हो जाएगा, थ्री ए स्क्वायर बाई फोर। तो इसको अपन बोलेंगे रूट थ्री ए, फोर का रूट क्या देगा, टू, टू से टू को कैंसिल आउट कर दो तो root three a pi upon क्या देगा, टी। तो root three a pi upon t, root three a pi upon t, first option will be correct. तो क्वेश्चन सोल्व करना और उसके बाद में सही ढंग से ओवल फिलअप करना, ये पूरा पार्ट होता है क्वेश्चन का। अगर आपने कहीं पर भी गलती कर दी, सोल्व करने में गलती कर दी, ओवल फिलअप करने में गलती कर दी, तो फिर उसके बाद में नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। बहुत एकदम बिल्कुल आपको सावधान रहना पड़ता है, सावचेत रहना पड़ता है। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं। When an oscillator completes 100 oscillations, its amplitude reduced to 1 by third of initial value. What will be its amplitude of initial value when it's completes 200 oscillations? 100, इसके बाद में कितना देगा बताओ, 1 बाई थ्री, ठीक है ना। तो पहले इसका एम्पलीट्यूड कितना था बताओ, ए नॉट था। इसके बाद में 100 ऑसिलेशन के बाद में कितना देगा, 1 बाई थ्री, तो ए not by three हो गया। फिर उसके बाद 100 और करेगा तो बाई थ्री और कर दो, तो ए not by three, इसका अपन क्या कर देंगे स्क्वायर, तो इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, a naught divided by 9, यानी एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होगा और हर 100 ऑसिलेशन के बाद में one by three, one by three होता जाएगा इसका। तो one by nine, fourth option will be correct, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फिर अपन।
क्वेश्चन नंबर 60 क्या कह रहा है, a mass m is suspended from a spring of negligible mass, the spring is pulled a little and then released so that the mass executes simple harmonic oscillation with time period t. If the mass is increased by m, then time period becomes 5t by 4. ठीक है ना, the ratio of small m by capital M. अपन जानते हैं t equals to होता है 2 pi root of m upon k, ये मास हो गया। तो पहले टाइम पीरियड कितना था, t था, और अब टाइम पीरियड अब वो कितना हो जाएगा, तो फाइव टी बाई फोर हो जाएगा, five t divided by four equals to, पहले मास कितना था बताओ, पहले मास था अपने पास में कैपिटल एम, और अब क्या हो जाएगा बताओ, कैपिटल एम प्लस क्या हो जाएगा बताओ, स्मॉल एम। टी से अपन टी को कैंसिल आउट कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, फोर बाई फाइव बन जाएगा, फोर बाई फाइव। इसके बाद इसका स्क्वायर कर देंगे तो क्या बन जाएगा, capital M upon capital M plus small M equals to क्या हो जाएगा, सिक्सटीन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फाइव हो गया। अब इसके बाद में इसको अपन फर्दर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन जाएगा अपने पास है twenty five M equals to sixteen capital M plus sixteen small M. इसको इधर की तरफ ले आएंगे तो ये बन जाएगा nine capital M equals to sixteen into small M हो गया। इसके बाद small m by capital M आपको कैलकुलेट करना है, small m by capital M. तो small m by capital M क्या बन जाएगा बताओ, इसको अपन बोल सकते हैं नाइन बाई सिक्सटीन। तो nine by sixteen is the answer, first option will be correct. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। अगला क्वेश्चन क्या करें, the force acting on a 4 gram mass in the potential energy field U equals to eight x square. Potential energy आपको दे रखा है, फोर्स आपको पूछ रखा है, तो F इक्वल्स टू क्या होता है, minus of d U upon d x. तो यहां से माइनस कितना हो जाएगा, eight x square minus sixteen x हो गया, तो माइनस का सिक्सटीन एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, माइनस का टू, तो कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, इसको अपन बोल देंगे थर्टी टू डाइन, क्योंकि सीजीएस में आपको वैल्यू गिवन है तो thirty two dyne. Fourth option will be correct. ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में अपन नेक्स्ट देखो, ये कह रहे हैं कि two masses capital M and small m are suspended together by a massless spring of force constant K. When the masses are in equilibrium, capital M is removed without disturbing the system, the amplitude of oscillation. अब ध्यान से देखना, देखो सबसे पहले क्या है, अपन इससे दो ब्लॉक अपन ने बांध रखे हैं, ठीक है ना। एक तो क्या हो जाएगा आपके पास स्मॉल एम और एक हो जाएगा कैपिटल एम हो जाएगा। तो इस केस में इसका जो एक्स वन है, एक्स कितना हो जाएगा बताओ, कैपिटल एम प्लस क्या हो जाएगा small m into g upon K, M G बराबर के एक्स कर देंगे।
अब ये क्या हो जाएगी, इसकी मीन पोजीशन हो जाएगी। अब अपन क्या करते हैं, इसको अपन रिमूव कर देते हैं, तो अब इसका एक्स टू क्या बन जाएगा, एक्स टू, तो एक्स टू इसको इक्वल टू हो जाएगा small M G upon K, M G equal to K X है। अब बात सुनना भी, यहाँ पे ये रेस्ट में था, इक्विलिब्रियम में था, यानी इसकी वेलोसिटी क्या आ जाएगी बताओ, जीरो, यानी ये क्या बन जाएगी आपकी एक्सट्रीम पोजीशन। फिर जैसे इसको अपन निकालेंगे ये ऊपर की तरफ भागेगा और यहाँ पे इसकी मीन पोजीशन हो जाएगी, नई मीन पोजीशन हो जाएगी। और मीन टू एक्सट्रीम ये वाली जो डिस्टेंस है X one minus X two, इसी को अपन एम्पलीट्यूड बोल सकते हैं। तो ए इक्वल टू क्या बन जाएगा आपका X one minus X two equal to क्या बन जाएगा capital M G upon K, ठीक है ना। First option will be correct. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं अपन क्या करें। Two particles execute simple harmonic motion of the same amplitude and frequency along closed parallel lines. They pass each other moving in opposite directions. Uh, each time their displacement is half the amplitude. The phase difference is. देखो ऐसा है कि दो पार्टिकल्स है, जब डिस्प्लेसमेंट कितना होता है ए बाई टू, तब एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। तो पहला पार्टिकल तो यहाँ पे, दूसरा पार्टिकल इस प्रकार से यहाँ पे, ये वाला पार्टिकल इधर की तरफ मूव कर रहा है, ये वाला पार्टिकल इधर की तरफ मूव कर रहा है। इसको अपन ए बोल सकते हैं, इसको अपन बी बोल सकते हैं। दोनों का x इक्वल टू क्या देगा ए बाई टू, तो x इक्वल टू क्या देगा तो ए साइन ओमेगा टी बोल दो या ए साइन फाई बोल दो इसको आप, और इक्वल टू क्या बन जाएगा ए बाई टू आ जाएगा। ए से अपन ए को कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहाँ से आपके पास है साइन फाई इक्वल टू क्या बन जाएगा भाई वन बाई टू आ जाएगा। वन बाई टू है तो यहाँ पर अपने पास जो फाइव वन है ये कितना देगा अभी थर्टी डिग्री, यानी इसको अपन बोल सकते हैं पाई बाई सिक्स बोल सकते हैं, ठीक है ना। और वन फिफ्टी यानी इसको अपन क्या बोल सकते हैं फाइव फाइव बाई सिक्स बोल सकते हैं। तो बात सुना भाई, साइन थर्टी और साइन वन फिफ्टी दोनों की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू होती है। तो साइन पाई बाई सिक्स और फाइव पाई बाई सिक्स दोनों की वैल्यू सेम होती है। तो अपन बोल सकते हैं फाइव वन हो गया ये तो, और ये क्या देगा आपके पास में फाइव टू देगा, ठीक है। दोनों का डिफरेंस कर दो आप, तो five two minus five one क्या हो जाएगा बताओ, इसको अपन बोल सकते हैं फाइव ए बोल दो चाहे इसको आप, और इसको अपन क्या बोल सकते हैं फाइव बी बोल सकते हैं। दोनों का डिफरेंस करेंगे five pi by six minus pi by six equal to क्या हो जाएगा four pi by six two pi by three, two pi by three, fourth option will be correct, ठीक है। ये अपना क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री हो गया अभी। चलिए बच्चों इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करें देखो, a disc of radius R is suspended from its circumference and made to oscillate about an axis perpendicular to plane. देखो यहाँ पर डिस्क है, ये डिस्क अपने पास में, ठीक है, और कौन सी एक्सिस के अबाउट इसको अपन ऑसिलेट करवा रहे हैं, इस वाली एक्सिस के अबाउट। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला आपको पता है ही, टी इक्वल्स टू क्या होता है two pi root of I S upon M G L.
टू पाई I S क्या होता है, जिस एक्सिस के अबाउट अपन इसको सस्पेंड करके है उसके अबाउट उसके अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो इसके अबाउट कितना होता है M R square by two, इसके अबाउट कितना होता है three by two M R square हो जाएगा। तो three by two M R square upon M G L होती है एस और सी के बीच की डिस्टेंस जो कि आर हो जाएगी, आर लिख देंगे। तो ये बन जाएगा अपने पास two pi root of three R upon two G. तो two pi root of three R upon two G, first option will be correct. ये अपना क्वेश्चन नंबर 64 है, ठीक है। चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है देखिएगा, ये कह रहा है a mass of 2 KG is put on a flat pan attached to a vertical spring fixed on the ground as shown in the figure. The mass of the spring and the pan is negligible. When pressed slightly and released, the mass execute a simple harmonic motion. The spring constant is 200 Newton per meter. What should be the minimum amplitude of motion so that the mass gets detached from the pan? अब ध्यान से देखना, देखो अभी जैसे मतलब मान के चलेगा ये मास, ये पेन यहाँ पे, ये इसकी क्या हो जाएगी, इसकी मीन पोजीशन हो जाएगी। फिर उसके बाद जब भी अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पे होगा तो इसके ऊपर अपने इस प्रकार से ये ब्लॉक रख रखा है, ये एम हो गया। तो इस पे नीचे की तरफ तो कौन सा फोर्स लग रहा है बताओ, एम जी फोर्स लग रहा है। इसके बाद इसका इधर की तरफ जो एक्सेलरेशन है वो क्या हो जाएगा, ए, और ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा भाई, एक्सट्रीम पे ओमेगा स्क्वायर इंटू ए होता है, पता आपको। तो इस पे ऊपर की तरफ क्या लग जाएगा बताओ, सूडो फोर्स लग जाएगा, और सूडो फोर्स कितना देगा बताओ, M omega square into A, ठीक है ना। अब इसको अपने को इससे डिटेच करवाना है, तो डिटेच करवाने के लिए जो M omega square into A है वो किसके इक्वल होना चाहिए, एम जी के इक्वल होना चाहिए। एम से अपन यहाँ पे एम को कैंसिल आउट कर देंगे, ए अपने को पूछा जा रहा है तो ए क्वेश्चन हो जाएगा अपने पास है जी अपॉन ओमेगा स्क्वायर। तो जी, जी कितना देगा आपके पास है 10, ठीक है ना। और अपन जानते हैं omega square equal omega equal to क्या होता है, के बाई एम, तो ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, के बाई एम हो जाएगा। तो के अपने को कितना देर का है, 200 देर का है, 200। और इसके बाद एम, एम अपने को कितना देर का है, 2 के जी दे रखा है, तो ये अपने पास हो जाएगा 2 के जी, 2। तो 20 बाई 200 कितना देगा, 1 बाई 10, तो 0.1 10 centimetre. Third option will be correct, third option आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जब ये एक्सट्रीम पोजीशन पे पहुंच चुका ब्लॉक, तो उस टाइम जो पेन है वो नीचे की तरफ एक्सेलरेट होगा, ठीक है। तो इस पे नीचे एमजी लग रहा है, ऊपर की तरफ क्या लगेगा, सूडो फोर्स लगेगा। और जब सूडो फोर्स एम ए यानी एम ओमेगा स्क्वायर ए किसके इक्वल हो जाएगा, एम जी के बराबर हो जाएगा, तो इस केस में ब्लॉक है वो पेन से डिटैच हो जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फिर अपन अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number 66, three simple harmonic motions of equal amplitude A and equal time period in the same direction combine. The phase of the second motion is 60 degree ahead of the first and the phase of the third motion is 60 degree ahead of the second. The amplitude of the resultant motion is. ये फर्स्ट हो गई, ए हो गया। इसके बाद में 60 डिग्री पे इस पे दूसरा बना दो, बी हो गया, ठीक है ना। सॉरी, इसका एम्पलीट्यूड ए गिवन है तो इसको भी अपन ए लिख देते हैं। और थर्ड वाला है वो इसके साथ में 60 पे, सेकंड के साथ में 60 पे, तो इस प्रकार से इधर की तरफ बता देंगे, ये ए हो गया। अब इसके और इसके बीच का एंगल कितना है, 120 है, 120, तो इन दोनों का रिजल्टेंट भी इधर की तरफ क्या बन जाएगा बताओ, ए बन जाएगा। इसका इसका रिजल्टेंट ए आ गया। अब ए ए कितना देगा, टू ए, तो एन ए टी टू कितना देगा, ए प्लस ए टू ए बन जाएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से फेजर डायग्राम की हेल्प से इजीली अपन इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, question number 67, a particle of mass 10 gram is placed in a potential energy field given by U equals to 50 x square plus 100, the frequency of oscillation. तो u equals to क्या दे रखा आपको, u equals to 50 x square plus 100। F equals to क्या होता है, minus d U upon d x equals to क्या बन जाएगा, माइनस हंड्रेड इंटू एक्स, और प्लस हंड्रेड का क्या हो जाएगा, जीरो देगा, ठीक है। यहाँ पे अपन F equals to minus K x से इसको कंपेयर करवाते हैं, माइनस के एक्स, तो यहाँ से अपने पास में जो के है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, हंड्रेड आ जाएगी। और अपने को फ्रीक्वेंसी पूछ रखी है तो अपन जानते हैं एफ इक्वल्स टू कितना होता है, one upon two pi root of K by M, सही बात है। तो one upon two pi root of K by M, तो के की वैल्यू कितनी हो जाएगी, हंड्रेड, और मास अपने को दे रखा है टेन ग्राम, तो टेन ग्राम इसका मतलब टेन थाउजेंड से इसको डिवाइड करना है, ये थाउजेंड आ गया। इसके बाद में एक जीरो से एक जीरो, हंड्रेड आ गया, हंड्रेड अपॉन टू पाई, तो ये अपने पास आ जाएगा फिफ्टी अपॉन पाई हर्ट्स, ठीक है, fifty upon pi, fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट चला जाएगा, ठीक है बच्चों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है देखिएगा, ये कह रहा है कि four types of oscillatory systems a simple pendulum. Simple pendulum का टाइम पीरियड कितना होता है बताओ, टी इक्वल्स टू क्या होता है, two pi root of L by G.
ये कह रहा है कि a simple pendulum, a physical pendulum. Physical pendulum का क्या होता है, टी इक्वल्स टू क्या होता है, two pi root of physical pendulum यानी compound pendulum I S upon M G L हो गया, ठीक है। और a torsional pendulum, torsional pendulum का क्या होता है, T equals to two pi root of I upon C. C यहाँ पे क्या होता है, वो कांस्टेंट होता है, टॉर्सनल कांस्टेंट होता है। And spring mass system, spring mass system का क्या होता है, T equals to two pi root of M upon K. ये चार टाइप के हैं। Each of time period are taken to the moon. If time periods are measured on the moon, which system or systems will have to unchanged? Moon पे आपको पता है कि मून पे ग्रेविटी डिक्रीज हो जाएगी, और ग्रेविटी अगर डिक्रीज होगी तो ये तो क्या हो जाएगा बताओ, इंक्रीज हो गया। इसका भी क्या हो जाएगा बताओ, इंक्रीज हो जाएगा। इसमें नो चेंज और इसमें नो चेंज। तो ध्यान से देखना, तो एक तो जो टॉर्सनल पेंडुलम है और एक जो स्प्रिंग पेंडुलम है, इसका डिपेंड नहीं करता है ग्रेविटी पे। तो spring mass system and torsional pendulum दोनों का ग्रेविटी पे डिपेंड नहीं करेगा, यानी मून की सरफेस पे भी टाइम पीरियड सेम रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। An infinite number of springs having force constant K, 2K, 4K, 8K, infinity respectively are connected in series. Equivalent spring constant, तो spring constant K S equals to 1 by K plus 1 by 2K plus 1 by 4K plus क्या हो जाएगा 1 by 8K plus dot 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 ऐसे चलता जाएगा। 1 बाई के, यहाँ से 1 बाई के एस लिख देते हैं अपन, कॉमन ले लो, 1 by 1, 1 by 2, 1 by 4, 1 by 8 plus dot dot dot, GP बन चुकी है। तो यहाँ से अपने पास 1 बाई के और इसके बाद में A upon 1 minus R, तो 1 upon 1 minus 1 by 2, 1 minus 1 by 2 कितना हो जाएगा 1 बाई 2, 2 चला जाएगा 2 बाई के। तो यहाँ से आपके पास है के एस इक्वल टू क्या हो जाएगा के बाई टू, ये आपका आंसर हो गया। तो K by two, third option will be correct. 69 number question का आंसर आ रहा है थर्ड। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। A simple pendulum has a hollow bob filled with a liquid of density rho. If the liquid drains out a small, small hole in the bottom of the bob, the frequency of oscillation. अब ध्यान से देखना, देखो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दे रखी है, फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी का अपन क्या लिख सकते हैं, एफ इक्वल टू ये हो जाएगा 1 upon two pi root of G by L हो जाएगा, ठीक है ना। एल बाई जी होता है टाइम पीरियड में, जी बाई एल। अब अपन देख सकते हैं एल की बात करते हैं अपन, जैसे मान के चलेगा ये स्फीयर है, पहले जब पूरा भरा हुआ है तो सेंट्रोमास यहाँ पर होगा, ठीक है, फिर उसके बाद जब आधा खाली हो जाएगा तो सेंट्रोमास है वो नीचे वाले पार्ट में चला जाएगा, फिर जब पूरा खाली हो जाएगा तो वापस सेंट्रोमास यहाँ पे आ जाएगा। तो एल पहले तो क्या होता है, बढ़ता है, और फिर उसके बाद एल है वो क्या होता है, घटता है। एल यहाँ से डिस्टेंस अपन मेजर करते हैं, तो पहले सेंट्रोमास नीचे जाता है फिर उसके बाद वापस ऊपर आ जाता है। तो एल अगर बढ़ेगा तो फ्रीक्वेंसी पहले क्या होगी, घटेगी और फिर उसके बाद में बढ़ जाएगी। तो first decrease and then increase, fourth option will be correct, ठीक है ना। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a mass capital M attached to a horizontal spring execute SHM with a amplitude A1. When the mass M passes through its mean position, then a small mass M is placed over it and both of them move together with amplitude A2. ठीक है, then ratio A1 by A2. देखो ध्यान से, ये अपन यहाँ पे linear momentum conservation by conservation of linear momentum लगाते हैं, तो यहाँ पर अपने पास में क्या हो जाएगा, M one V one equal to क्या हो जाएगा, एम टू we to हो जाएगा। तो एम वन, एम वन कितना हो जाएगा, कैपिटल एम, ठीक है ना, और v equal to क्या हो जाएगा, मीन पोजीशन पे ओमेगा इंटू ए। ओमेगा को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, ओमेगा को, ओमेगा को लिख सकते हैं root of K upon M, ठीक है ना, capital M into M omega A, amplitude कितना हो जाएगा आपके पास में, ए वन हो गया। अब इसके बाद ध्यान से देखना, देखो अब अपन ने स्मॉल एम मास इस पे और रख दिया तो capital M plus small M, ये टोटल मास हो गया। ओमेगा क्या बन जाएगा अपने पास में, root of K upon total mass capital M plus small M into, अब नया एम्पलीट्यूड है वो क्या देगा आपके पास में, ए टू बोल देते हैं इसको अपन, ये ए टू आ गया। अब यहां से इसको अपन सोल्व करते हैं तो क्या बन जाएगा, देखो के से क्या हो जाएगा, के कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहां से अपने पास बन जाएगा A two equal to, A two equal to क्या बन जाएगा, देखो यहाँ पे एम ये रूट एम तो ऊपर रूट एम आ जाएगा, ठीक है ना। तो अपने को पूछा जा रहा है A one by A two, तो sorry A one by A two अपने को पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, A one by A two, A one by A two equal to A one by A two. तो इसको अपन ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो क्या बन जाएगा, capital M plus small M इसका रूट है अपॉन क्या देगा बताओ, रूट ऑफ कैपिटल एम। तो क्या बन जाएगा अपने पास में, capital M plus small M upon capital M इसकी पावर वन बाई टू। तो क्या बन जाएगा, capital M plus small M upon capital M की power one by two. Fourth option यहाँ पर आपका करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ध्यान से। A simple harmonic oscillator has an amplitude A and time period capital T. The time period required by it to travel from x equals to a by 2 to x equals to a, x equals to a to a by 2. यहां से अपन यहां का टाइम निकालते हैं, यहां से यहां का टाइम, सॉरी यहां से अपने पास x equal to ए आ गया और यहां पर अपने पास आ जाएगा x equal to A by two. यहां से यहां का टाइम निकालते हैं, तो यहां से एक्सट्रीम से एस एच एम स्टार्ट करें तो x equal to A cos omega t, ये इक्वेशन लगा देंगे। X equal to क्या दे रखा अपने को ए बाई टू, तो यहां से आपके पास है cos omega t equal to one by two, तो सिक्सटी, तो पाई बाई थ्री लिख देंगे कोस पाई बाई थ्री। तो यहां से omega t equal to pi by three, तो टी इक्वल टू कितना देगा pi by three into omega, तो पाई बाई थ्री, और ओमेगा को अपन क्या लिख सकते हैं यहाँ पे टू पाई अपॉन टी, तो यहाँ से पाई से अपन पाई को कैंसिल आउट कर देंगे तो आंसर हो जाएगा अपना टी बाई सिक्स। तो टी बाई सिक्स। इस प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चन आपने कर रखे होंगे, ठीक है। बस यहाँ पे अपने को ये दे रखा है कि x equal to ए से ए बाई टू का टाइम अपने को पूछ रखा है, ठीक है ना। तो इक्वेशन अपन लिख देंगे x equal to A cos omega t. अगर मीन से आपको देता तो x equal to A sine omega t लिखते फिर अपन। चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। The restoring force of S H M on particle is maximum N. अपन जानते हैं एफ इक्वल टू क्या होता है, माइनस के एक्स होता है, एक्स पे डिपेंड करता है। तो जब एक्स क्या हो जाएगा मैक्सिमम, तो रिस्टोरिंग फोर्स मैक्सिमम हो जाएगा, और एक्स आपको पता है मैक्सिमम कहाँ पे होता है बताओ, ये होता है एक्सट्रीम पोजीशन पे। Displacement is maximum, first option will be correct. 73 हो गया। The maximum velocity and the maximum acceleration of a body moving in a simple harmonic oscillator are 2 meter per second and 4 meter per second square. V max आपको दे रखा है ओमेगा इंटू ए होता है, जो कि हो गया 2। और ए मैक्स इक्वल टू होता है omega square into A equal to हो जाएगा 4। अपन एक काम करते हैं, ए मैक्स को वी मैक्स से डिवाइड कर देते हैं, तो omega square A upon omega into A, omega आ गया, और four by two equal to कितना देगा टू, तो omega equal to two, two radian per second. Fourth option यहाँ पे अपना करेक्ट हो जाएगा। चलिए बच्चों इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 75 अपन देखते हैं क्या कर रहा है। A particle of mass 10 gram is executing simple harmonic motion with an amplitude of 0.5 metre and periodic time of five by five second. The maximum value of the force acting on the particle is. तो ध्यान से देखना, देखो बच्चों यहाँ पे अपने को जो फोर्स है वो कैलकुलेट करना है। तो अपन क्या लिख सकते हैं, देखो F equals to F max equals to क्या हो जाएगा के इंटू ए, और के को अपन क्या लिख सकते हैं, अपन जानते हैं M omega square into A. तो यहां से अपने पास में जो एम है, एम की वैल्यू दे रखी है 10 ग्राम दे रखी है, तो 10 ग्राम, तो 10 into ten to the power minus three kilogram आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर। तो अपन जानते हैं कि ओमेगा स्क्वायर आपने को क्या दे रखा है यहाँ पे, जो टाइम पीरियड है वो दे रखा है, तो ओमेगा इक्वल टू क्या देगा टू पाई बाई टी, तो इसको अपन बोलेंगे टू पाई अपॉन टी। तो यहां से टी कितना दे रखा है अपने को टी अपने को दे रखा है कितना, पाई बाई फाइव, तो पाई बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है, इसका होल स्क्वायर इंटू ए। तो एम्पलीट्यूड आपको क्या दे रखा है अभी, जीरो पॉइंट फाइव दे रखा है, तो इसको अपन कर देंगे जीरो पॉइंट फाइव कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे पाई से अपन पाई को कैंसिल आउट कर देंगे, five into two ten, ten का स्क्वायर क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है ना। Hundred into ten thousand, ten to the power minus three cancel out हो जाएगा, अपना आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव न्यूटन। तो zero point five newton, fourth answer will be correct, ठीक है बच्चों। चलिए स्क्रीन को साफ कर देता हूं मैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। तो नेक्स्ट देखिएगा, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या करें, the total energy of a particle executing SHM is 80 joule. What is the potential energy when the particle is at a distance of three by four of amplitude from mean position? Total energy अपने को दे रखी है, तो टोटल एनर्जी अपन जानते हैं क्या होती है, half K A square equal to कितना देगा बताओ, 80 जूल हो जाएगा। अपने को पोटेंशियल एनर्जी पूछ रखी है, तो potential energy U equal to क्या होता है, हाफ के एक्स एक्स स्क्वायर होता है, तो हाफ के एक्स, एक्स कितना हो जाएगा अभी, थ्री फोर्थ ऑफ एम्पलीट्यूड, तो इसको अपन क्या बोलेंगे, थ्री ए बाई फोर, इसका होल स्क्वायर कर देंगे, तो nine A square by sixteen आ जाएगा, तो हाफ के ए स्क्वायर इंटू कितना देगा बताओ, नाइन बाई सिक्सटीन, और इसकी वैल्यू अपने को पता है कितनी हो जाएगी, एट्टी हो जाएगी, तो इसको अपन क्या बोलेंगे, nine by sixteen into eighty, तो सॉल्यूशन करने पे आंसर आ जाएगा forty five joule. Fourth answer will be correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं फिर आगे। ये अपने को दे रखा है कि a particle moves such that its acceleration a is given by a equals to minus bx, a और x के बीच में रिलेशन आपको गिवन है, where x is the displacement from equilibrium position and b is constant, the period of oscillation. अपन जानते हैं a equals to क्या दे रखा है आपको, माइनस का b into x, a equals to minus omega square x, इससे कंपेयर करवाते हैं तो यहाँ से अपने पास ओमेगा स्क्वायर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, b मिल जाएगा, तो omega equals to root of b, omega को अपन लिख सकते हैं टू पाई अपॉन टी, तो यहाँ से अपने पास आ जाएगा t equals to two pi upon root of b, तो two pi upon root of b, second answer will be correct. Next question देखते हैं अपन। The time period of a simple pendulum measured inside a stationary lift is found to be t. If the lift start starts accelerating upward with an acceleration g by 3, the time period is. तो ध्यान से देखना, देखो सबसे पहले t equals to हो जाएगा two pi root of L upon G. और अगला जो टाइम पीरियड है वो T dash equals to two pi root of L upon G effective, और अपन जानते हैं जी इफेक्टिव क्या देगा, जी प्लस ए, और ए अपने को कितना गिवन है, जी बाई थ्री गिवन है, तो G plus G by three कितना देगा, फोर जी बाई थ्री हो जाएगा, और four G by three four by three, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं अभी, रूट थ्री बाई फोर का रूट टू इंटू कितना देगा बताओ, two pi root of L by G, इसको अपन टी लिख सकते हैं। तो ये क्या बन जाएगा अपने पास में, root three T divided by two, तो root three T divided by two, second answer will be correct. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। A mass m attached to a spring oscillates with time period 2 second. If the mass is increased by 2 kg, then time period increases t increases by 1 second. The initial mass is. देखो अपन जानते हैं t equals to क्या होता है, 2 pi root of m by k। तो यहाँ से आपके पास है t डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या देगा बताओ, रूट ऑफ मास हो जाएगा। तो पहले जो टाइम पीरियड है वो कितना देगा आपके पास में 2 सेकेंड, और बाद में कितना देगा 2 प्लस 1 3 हो जाएगा, इक्वल्स टू रूट ऑफ पहले जो मास है वो कितना है अभी m है, और इसके बाद मास कितना देगा अभी, कितने से इंक्रीज करा रहे हैं 2 से, तो ये बन जाएगा m प्लस क्या हो जाएगा 2 देगा, स्क्वायर कर देंगे अपन, तो यहाँ से बन जाएगा अपने पास m upon m plus two equals to क्या हो जाएगा 2 का 4 3 का 9 हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन जाएगा नाइन एम इक्वल्स टू, ये बन जाएगा nine m equals to four m plus eight आ जाएगा, तो five m equals to eight, तो यहाँ से एम इक्वल्स टू क्या बन जाएगा अपने पास eight upon five, one point six K G, one point six K G. First answer will be correct. Next अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। Question number 88, two springs of force constant K and 2K are connected to a mass as shown below. The frequency of oscillation of the mass. देखो यहाँ पे अपने पास में जो पार्टिकल इसका मास कितना दे रखा है, m दे रखा है, ये k है, ये अपने पास है 2k है, तो दोनों का जो इक्विवेलेंट स्प्रिंग कांस्टेंट है दोनों को अपन पैरेलल में मानेंगे, तो पैरेलल में क्या हो जाएगा के वन प्लस क्या हो जाएगा के टू इक्वल्स टू क्या बन जाएगा बताओ थ्री के हो जाएगा। और फ्रीक्वेंसी आपको पूछी जा रही है तो एफ इक्वल्स टू क्या होता है one upon two pi root of K by M, ठीक है ना, तो के कितना देगा three K divided by M हो जाएगा, तो one upon two pi root of three K by M, third answer will be correct. यहाँ पे दोनों स्प्रिंग्स को अपने को पैरेलल कॉम्बिनेशन में मानना है भाई। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं। Acceleration displacement graph of particle executing SHM is shown in given figure. The time period of its oscillation, oscillation is. देखो यहाँ पे अपन जानते हैं कि a equals to क्या होता है minus omega square into x होता है, और a equals to क्या देगा minus omega square into x. तो यहाँ पे अपने पास में जो a, इसको अपन लिख सकते हैं y equals to m x से अपन कंपेयर करवा देंगे इसको।
तो y equal to minus m x से कंपेयर करवा दोगे तो m equal to क्या हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन थीटा, थीटा कितना देगा 45, टेन फोर्टी फाइव वन हो जाएगा। तो यहाँ से आपके पास ओमेगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, और ओमेगा को अपन लिख सकते हैं टू पाई ओवर टी, तो यहाँ से टी इक्वल टू हो जाएगा अपने पास टू पाई सेकेंड आ जाएगा अभी, two pi second. Second answer will be correct हो जाएगा अभी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। Next question, displacement time graph of particle executing SHM is given in figure, ठीक है ना। Maximum acceleration of particle is, देखो मैक्सिमम एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आप जानते ही हैं, क्या होता है, ए मैक्स इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा स्क्वायर इंटू ए होता है, और ओमेगा इक्वल टू क्या होता है, टू पाई अपॉन टी, इसका होल स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो यहाँ से अपन वैल्यू पुट करते हैं तो टू पाई अपॉन टी, यहाँ का टाइम कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा, तो ये zero point four, zero point two, यहाँ से लेके यहाँ तक का एक ऑसिलेशन हो रहा है तो इसका टाइम कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा। जीरो पॉइंट फोर को अपन क्या लिख सकते हैं, टू अपॉन फाइव, तो टू अपॉन फाइव, इसका अपन कर देंगे होल स्क्वायर और इंटू ए, ए कितना देगा अभी, एम्पलीट्यूड हो जाएगा इसका जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो इसको अपन बोल सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव। तो टू से टू को कैंसिल आउट कर देंगे तो कितना देगा फाइव, या मतलब ऐसे करेंगे टू से अपन टू को कैंसिल आउट कर देंगे, फाइव फाइव, तो फाइव फाइव का स्क्वायर कितना देगा ट्वेंटी फाइव, यह देगा आपके पास है पाई स्क्वायर, और पॉइंट फाइव को अपन लिख सकते हैं बाई टू, तो twenty five pi square by two metre per second square, तो पच्चीस पाई स्क्वायर बट्टे दो metre per second square. Second answer will be correct, ठीक है। चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है देखिएगा, velocity versus displacement graph of particle executing SHM. देखो आपको वेलोसिटी यानी v और डिस्प्लेसमेंट x के बीच में ग्राफ पूछ रखा है, तो अपन जानते हैं v square upon omega a का होल स्क्वायर, ये रिलेशन आपको ध्यान होगा, अपॉन क्या होता है x square upon a square equal to one हो जाएगा। और आपको बताया कि ये जो इक्वेशन है वो किसकी इक्वेशन है, एलिप्स की इक्वेशन है, ठीक है। और अगर इसका ग्राफ बनाएंगे तो इस प्रकार का ग्राफ अपने को प्राप्त हो जाएगा, इस प्रकार का, यहाँ पे x हो जाएगा और यहाँ पे v हो जाएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक का v equal to क्या होता है a omega, और यहाँ से यहाँ तक क्या होता है बताओ, a होता है। Ellipse, third answer will be correct. चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अपन। Spring of constant force constant K is cut into n equal parts, force constant of each part will be. देखो बच्चों अपन जानते हैं कि स्प्रिंग के लिए के एल इक्वल टू क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो फंडामेंटल स्प्रिंग है के, लेंथ इसकी एल हो जाएगी, एक सेगमेंट है के डैश हो जाएगा, एन इक्वल पार्ट्स में इसको कट किया तो एल बाई एन हो जाएगा, एल से एल को काट दोगे तो यहाँ से के डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा आपके पास एन टाइम्स ऑफ के, तो n times of K, third answer will be correct. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे देखते हैं, displacement time relation for a particle executing SHM is given as x, S, x equals to कितना देगा, थ्री प्लस फोर। तो यहाँ पर आपके पास जो एम्पलीट्यूड है वो क्या देगा, फोर देगा। इसके बाद ओमेगा इक्वल्स टू कितना देगा, पाई बाई टू देगा। तो ओमेगा इक्वल्स टू क्या देगा आपके पास है, पाई बाई टू देगा। और आपको मैक्सिमम वेलोसिटी पूछी जा रही है, तो आप जानते हैं कि वी मैक्स इक्वल्स टू क्या होता है बताओ, ओमेगा इंटू ए होता है, ठीक है ना। तो क्या बन जाएगा अभी, टू पाई आ जाएगा, क्या हो जाएगा, टू पाई मीटर पर सेकेंड। तो आंसर हो जाएगा इसका two pi metre पर सेकेंड। First answer will be correct. चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। Question number 86, a simple pendulum is suspended from ceiling of a car. If car starts moving in a circular path with constant speed then frequency of pendulum. सबसे पहले जब कार रेस्ट में है तो इस स्थिति में फ्रीक्वेंसी एफ इक्वल्स टू कितना देगा, one upon two pi root of G upon L. अब ध्यान से देखना, कार अगर आगे की तरफ एक्सेलरेट होगी तो अब अपन बोल सकते हैं कि जी इफेक्टिव इक्वल्स टू क्या देगा, G square plus A square. और कार अब वो क्या करती है भी, car starts moving circular path. अगर ये सर्कुलर पाथ में घूम रही है तो इस केस में इसके पास में एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा, और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होता है ओमेगा स्क्वायर इंटू आर। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, ओमेगा स्क्वायर इंटू आर, इसका होल स्क्वायर, इसका रूट कर देंगे। तो अपन जानते हैं कि जी इफेक्टिव है वो क्या हो जाएगा, जी से बड़ा, यानी जी इफेक्टिव वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो फ्रीक्वेंसी है वो भी क्या हो जाएगी बच्चों, बढ़ जाएगी, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो जाएगी, तो इंक्रीज। फर्स्ट आंसर आपका यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Motion of a second hand in a clock is an example of. ये क्लॉक है, इसके अंदर ये सेकंड हैंड है, आपको पता है कि इसकी जो टिप है इस प्रकार से you circular motion करती है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन करती है। और आपको पता है कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन किस चीज का एग्जांपल है, पीरियोडिक मोशन का एग्जांपल है। Second answer will be correct. Next आगे बढ़ते हैं अपन। Potential energy versus displacement graph of a particle of mass 1 kg executing SHM is given as below. Time period of SHM. देखो यहाँ पे आपको यू और एक्स के बीच में ग्राफ दे रखा है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं कि you max कितना हो जाएगा, 0.5, और एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, 0.5 हो जाएगा। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं you max कितना होता है, 0.5 हो जाएगा, इक्वल टू क्या होता है, हाफ के ए स्क्वायर, हाफ के मेरे को कैलकुलेट करना है ए स्क्वायर, ए कितना हो जाएगा 0.5 और 0.5 का मैं स्क्वायर कर दूंगा तो कितना हो जाएगा 0.25 आ जाएगा।
तो टू को इधर की तरफ ले आऊँगा वन, तो यहाँ से मेरे पास में के इक्वल टू कितना देगा one upon zero point two five, तो के की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी फोर आ जाएगी। अब मेरे को यहाँ पे टाइम पीरियड पूछा जा रहा है, तो अपन जानते हैं टी इक्वल टू कितना था two pi root of M by K. Mass आपको क्या गिवन है भाई, मास वन के जी, और के कितना हो जाएगा अभी फोर हो जाएगा, फोर का रूट टू, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा आपके पास में पाई सेकेंड। पाई सेकेंड यानी first answer will be correct. चलिए क्वेश्चन नंबर 89 यानी सेकंड लास्ट क्वेश्चन अब अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। A particle in is performing S H M with frequency F, frequency of kinetic energy is. तो काइनेटिक एनर्जी की फ्रीक्वेंसी आपको पूछ रहा है, ध्यान से देखना। देखो एस एच एम यानी एक्स इक्वल टू क्या होता है ए साइन ओमेगा टी, और काइनेटिक एनर्जी क्या होता है भाई half K A square cos square omega T. तो यहाँ पर अपन देख सकते हैं कि कॉस स्क्वायर थीटा इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है टू एफ होती है। अगर इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है एफ है तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी बच्चों टू एफ हो जाएगी, ठीक है ना। तो आंसर हो जाएगा इसका टू एफ सेकेंड। NEET के अंदर भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ओके, चलिए लास्ट क्वेश्चन पे अपन पहुँच चुके हैं। Choose correct statement for a particle performing S H M. तो ध्यान से देखना, देखो वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट एक्सेलरेशन की बात कर रहा है। सबसे पहले displacement x equals to A sine omega T, v equals to A omega cos omega T equals to A omega, इसको अपन लिख सकते हैं साइन ओमेगा टी प्लस क्या देगा पाई बाई टू, और इसके बाद में ए इक्वल्स टू माइनस का omega square A sine omega T, तो बन जाएगा आपके पास में ओमेगा स्क्वायर ए, इसके बाद में साइन ओमेगा टी प्लस क्या देगा pi by two, sorry pi हो जाएगा, पाई प्लस क्या देगा बताओ पाई, तो इसको आप लिख सकते हैं पाई लिख सकते हैं, ये पाई हो गया, ठीक है ना। तो क्या लिख सकते हैं अपन देखो ध्यान से, जो x है वो तो इधर की तरफ होता है और v की फेज इधर की तरफ होती है और a की फेज इस प्रकार से इधर की तरफ होती है, ठीक है। तो देखते हैं अपन देखो ध्यान से, सबसे पहला स्टेटमेंट क्या कर रहा है कि velocity and displacement are in same phase, no गलत हो गया। सेकंड क्या कर रहा है, velocity is forward to displacement by phase difference of pi by two, yes velocity है वो क्या भी डिस्प्लेसमेंट से पाई बाई टू से फेज डिफर रखती है, तो ये वाला स्टेटमेंट सही हो गया। फिर भी चारों ऑप्शन अपन चेक कर लेते हैं। Acceleration is forward to displacement by phase difference of pi by two, acceleration और डिस्प्लेसमेंट से फॉरवर्ड तो है but phase difference pi by two का नहीं है, पाई का है, क्योंकि यहाँ पे एक्सेलरेशन है, ये डिस्प्लेसमेंट है, फेज डिफरेंस कितने का हो जाएगा पाई का हो जाएगा।
Force and acceleration are in opposite phase, नहीं, अपन जानते हैं एफ इक्वल्स टू क्या होता है, एम इंटू ए होता है, तो force and acceleration both are in same phase. तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है वही क्या हो जाएगा अभी, करेक्ट स्टेटमेंट आपको चूज करना है, तो second option will be correct. ठीक है बच्चों, तो ये था अपना फिजिक्स इको पेपर नंबर छः का VIDEO SOLUTION। निश्चित रूप से आपने बच्चों बहुत अच्छे से पेपर दिया होगा, पेपर को आपने एंजॉय किया होगा और फिजिक्स इको के माध्यम से आप अपनी जो तैयारी है इसको बहुत शानदार तरीके से फाइनल टच आप दे रहे होंगे और बढ़िया तरीके से आप रिवीजन कर रहे होंगे। Wish you all the best. आप सब अच्छे रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें और जय CLC, जय हिंद। मिलते हैं फिर।